स्मृति वैद्यकीय महाविद्यालय। मैं इनका संक्षिप्त में परिचय आपके सामने करना चाहूँगा। सर, आपकी शिक्षा आपने ग्रेजुएशन एमबीबीएस नागपुर विश्वविद्यालय 1980 से पूर्ण की है। Post graduation MD pathology Nagpur विश्वविद्यालय से उन्नीस सौ तिरासी से आपने पूर्ण किया है। विभिन्न संस्थाओं में शैक्षणिक सेवाएं और सेवा कार्य आपने किया है। सन उन्नीस सौ इक्यासी से उन्नीस सौ तिरासी तक सीनियर रेसिडेंट जीएमसी नागपुर, उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ छियासी तक सहायक प्रोफेसर करके एमजीआई एमएस सेवाग्राम, उन्नीस सौ छियासी से उन्नीस सौ बयानवे तक डॉक्टर पंजाबराव उपाके भाऊ साहेब देशमुख स्मृति वैद्यकीय महाविद्यालय Amravati, उन्नीस सौ बानवे से 2007 तक एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर पंजाबराव उपाके भाऊ साहेब देशमुख वैद्यकीय महाविद्यालय तथा 2007 से आज तक प्रोफेसर तथा पैथोलॉजी विभाग के प्रमुख करके आपने डॉक्टर PANJABRAO DESHMUKH उपाके भाऊ साहेब देशमुख वैद्यकीय महाविद्यालय यहाँ पर अपनी सेवाएं दी है। 2020 से आज तक डीन के पद पर आप डॉक्टर PANJABRAO उपाके भाऊ साहेब देशमुख वैद्यकीय महाविद्यालय यहाँ पर विद्यमान है। आपने विभिन्न कार्यशालाओं में सहभागिता तथा मार्गदर्शन किया है। एमसीआई इंडिया द्वारा एमईटी बुनियादी कार्यशाला में आपने सहभाग लिया है। साथ ही क्षेत्रीय कार्यशाला पश्चिम क्षेत्र एमसीआई, क्षेत्रीय शिक्षण प्रशिक्षण कार्यशाला आईजीएमसी नागपुर, प्रशिक्षकों के प्रशिक्षण कार्यशाला एमयूएचएस नासिक, यहाँ पर आपने सहभागिता ली है। आपने विभिन्न संगठनों पर सहायता सदस्यता के रूप में कार्य किया है, जिसमें आई आईएपीएम के महाराष्ट्र चैप्टर के 2016 से 18 तक आप सम्माननीय अध्यक्षता पद पर कार्यरत रहे हैं। आप आईएमए Amravati के सम्माननीय अध्यक्ष करके कार्य किया है। विभिन्न व्यवसायिक स्तर पर आपकी सदस्यता है, जिसमें Indian association of pathology and microbiologist के सम्माननीय आप सदस्य हैं। इंडियन एसोसिएशन ऑफ साइटोलॉजिस्ट के भी आप सम्माननीय सदस्य हैं। International society of blood transfusion ISBT के आप सम्माननीय सदस्य हैं। International academy of cytology MISC के भी आप सम्माननीय सदस्य हैं। International academy of pathologist Indian division के भी आप सम्माननीय सदस्य हैं। International academy of pathologist British division के भी आप सम्माननीय सदस्य हैं। परीक्षक के रूप में भी आपने विभिन्न जगहों पर कार्य किया है, जिसमें उन्नीस सौ सत्तासी से विभिन्न विश्वविद्यालय विश्वविद्यालयों में एमबीबीएस के लिए भी स्नातक परीक्षक करके आपने कार्य किया है। सन 2002 से विभिन्न विश्वविद्यालयों में एमडी पैथोलॉजी के लिए स्नातकोत्तर आदि विश्वविद्यालयों में परीक्षक करके आपने कार्य किया है, जिसमें आप भावनगर, नागपुर, गुजरात, कोल्हापुर, गुरु घासीदास और विभिन्न प्रकार के विश्वविद्यालयों में आप परीक्षक करके आपने कार्य किया है। आपने प्रकाशन तथा अनुसंधान परियोजनाएं में आपका पब्लिकेशन रिसर्च प्रोजेक्ट आपने प्रस्तुत किए हैं, जिसमें contributed a chapter on shock in text book, medical jurisprudence, toxicology and forensic sciences, participated in development of Atlas of Cancer in India, ICMR project, publication in various journals. ऐसा आपका बहुआयामी व्यक्तित्व आज हमारे बीच आज के इस कार्यक्रम के उद्घाटक के रूप में उपस्थित हैं। मैं उनके स्वागत और सम्मान हेतु विनती करता हूं इस आयोजन के प्रमुख माननीय डॉक्टर लक्ष्मीकांत खंडागड़े सर और उनका सम्मान चिन्ह तथा पौधा देकर उनको सम्मानित करें। सभी से विनती कि जोरदार तालियों से उनका स्वागत किया जाए। आज के कार्यक्रम के लिए उपस्थित आज के कार्यक्रम के सम्मान्य अध्यक्ष माननीय doctor Shri Niwaji Deshpande, degree college of physics Amravati के आप सम्माननीय प्राचार्य हैं। आपकी शिक्षा MSc physics, MCA, PhD computer विज्ञान इंजीनियरिंग में आपने पूर्ण की है। सन 2019 से 2023 तक PG department of computer science and technology, degree college of physics यहाँ पर आप प्रोफेसर करके कार्यरत है। सन 2023 में आपने DEGREE COLLEGE OF PHYSICAL EDUCATION के प्राचार्य पद पर आप विद्यमान हुए हैं। आपने आज तक 27 राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय परिषदीय कार्यशाला में सहभाग लिया है। आपने आज तक अंतर्राष्ट्रीय, राष्ट्रीय स्तर और राज्य स्तर के परिषदों में 32 शोध निबंध प्रस्तुत किए हैं, जिसमें तेहरान, ईरान, बुडापेस्ट, हंगेरी आदि देशों में आपने शोध निबंध प्रस्तुत किए हैं। नेशनल तथा इंटरनेशनल जर्नल्स में भी आपके 33 शोध निबंध प्रकाशित हुए हैं। आपने कई राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय विद्याशाखा परिषदों में सत्र की अध्यक्षता आपने निभाई है, जिसमें 2012 में संत गाडगेबाबा Amravati विश्वविद्यालय, 2013 में Jawaharlal Nehru institute of engineering and technology, 2016 में यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद, 2016 में university of science and culture Tehran Iraq. संशोधन पर आपने मार्गदर्शन किया है, जिसमें आपके मार्गदर्शन में 8 रिसर्च स्कॉलर्स ने पीएचडी प्राप्त की है। विभिन्न व्यावसायिक समितियों पर आपकी सदस्यता है। Life member of Indian society for technical education, life member of Indian association of physical teacher, member of research progress and monitoring committee, department of अलग-अलग विभागों में आपने सदस्यता प्राप्त की है। आपके पेटेंट भी पब्लिश हुए हैं, जिसमें web system framework and methodology for making personalise e learning 2014, emotional and extra extraction from natural text 2017 में और स्विमिंग कोच असिस्टेंट सिस्टम 2017 में आपने उसके ऊपर कार्य किया है। ऐसे आपने पेटेंट तैयार किए हैं। ऐसे हमारे इस महाविद्यालय के प्राचार्य doctor S P Deshpande sir, आज के कार्यक्रम सम्मान्य अध्यक्ष, इनके स्वागत हेतु और सम्मान हेतु मैं आमंत्रित करता हूं doctor W Kennedy Singh sir, इनको सम्मान चिन्ह और पौधा देकर उनको सम्मानित करें, उनका स्वागत करें। आज के कार्यक्रम के लिए मंच पर उपस्थित सम्माननीय अतिथि डॉक्टर मिलिंद जी जगताप, इनका भी मैं आपके समक्ष संक्षिप्त में परिचय यहाँ पर रखता हूँ। आप IQAC coordinator doctor PANJABRAO Upadhye Bhausaheb Deshmukh स्मृति वैद्यकीय महाविद्यालय यहाँ पर कार्यरत हैं। आपकी शिक्षा आपने basic course in biomedical research, advance course in medical education, MBBS 1982 में सेवाग्राम वर्धा नागपुर विश्वविद्यालय से पूर्ण किया है। एमडी पैथोलॉजी 1986 में सेवाग्राम वर्धा नागपुर विश्वविद्यालय से आपने पूर्ण किया है। साथ ही बीए एडिशनल इंग्लिश लिटरेचर 1982 नागपुर विश्वविद्यालय से आपने पूर्ण किया है। शिक्षा क्षेत्र में आपने कार्य किया है, जिसमें 40 साल शिक्षा क्षेत्र में आपने मार्गदर्शन का कार्य किया है और 24 साल से आप पीजी लेवल पर शिक्षा क्षेत्र में मार्गदर्शन का कार्य कर रहे हैं। 1983 से 1986 तक ट्यूटर डेवलपमेंट कर कर सेवाग्राम नागपुर विश्वविद्यालय में आपने कार्य किया है। 1986 से 1991 में assistant professor doctor PANJABRAO Deshmukh वैद्यकीय महाविद्यालय Amravati, साथ ही 1991 से 2016 साल एसोसिएट प्रोफेसर करके डॉक्टर PANJABRAO Deshmukh Amravati और 2016 से आज तक professor pathology doctor PANJABRAO Deshmukh वैद्यकीय महाविद्यालय यहाँ पर आप विद्यमान कार्यरत है। आपने विभिन्न शोध पत्र प्रस्तुतिकरण किए हैं। आपने मूल अनुसंधान प्रकाशन एमसीआई और एमएमसी यूजीसी केयर वृत्त केयर द्वारा मान्यता प्राप्त 12 अंतर्राष्ट्रीय शोध पत्रिकाओं में शोध प्रबंध प्रस्तुत किए हैं। राष्ट्रीय स्तर पर 2 तथा राज्य स्तर पर 1 शोध प्रबंध आपने प्रस्तुत किया है। आपको इस कार्य के लिए विभिन्न पुरस्कारों से आपको सम्मानित किया गया है। 1986 में सर्वश्रेष्ठ वक्ता पुरस्कार academy of medical science Wardha द्वारा आपको सम्मानित किया गया है। 2022 में diabetes directorate special social consultancy में उत्कृष्ट योगदान के लिए भी आपको गाविलगढ़ चिखलदरा एनजीओ द्वारा राज्य पुरस्कार से आपको सम्मानित किया गया है। 2021 में शब्द प्रमुख वाचनालय शब्द शक्ति एमजीसीओ Amravati द्वारा राज्य पुरस्कार से भी आपको सम्मानित किया है। कोरोना महामारी के दौरान मधुमेह और कोरोना का उत्कृष्ट कार्य करने के लिए भी आपको सम्मानित किया गया है। विश्वविद्यालय के विभिन्न पद पर सदस्यता और भूमिका में आपने निभाई हुई है, जिसमें अध्यक्ष करके मेडिकल कॉलेज 2023, LIC MUHS और शैक्षणिक परिषद Amravati विश्वविद्यालय के सम्मानीय सदस्य, मेडिकल हेल्थ केयर Amravati विश्वविद्यालय के सम्मानीय सदस्य और साथ ही आपने कई जगह पर अलग अलग भूमिकाएं आपने निभाई है। ऑफिसिएटिंग डीन डॉक्टर PANJABRAO DESHMUKH वैद्यकीय महाविद्यालय, नैक के कोऑर्डिनेटर, नोडल ऑफिसर करके भी आपने कार्य किया है और आप founder secretary diabetes association of India Amravati branch के भी है और present secretary diabetes association Amravati के भी आप कार्य कर रहे हैं। खेल में आपकी विशेष रुचि रही है। 1977 में बास्केटबॉल के टीम राज्य स्तर के आप संघ के कप्तान करके आपने भूमिका निभाई है। आंतर महाविद्यालयीन बास्केटबॉल नागपुर के भी आप विश्वविद्यालय संघ के सदस्य रहे हुए हैं। एथलेटिक के भी नागपुर विश्वविद्यालय के आप सदस्य रहे हैं। खेल विभाग प्रमुख करके डॉक्टर PANJABRAO DESHMUKH यहाँ पर भी आप कार्य कर रहे हैं। एनसीसी के ए सर्ट और बी सर्ट के भी आप पात्र रह चुके हैं। ऐसे dynamic personality doctor Milind Jagtap ji आज यहाँ पर मौजूद है। मैं उनके स्वागत हेतु विनती करता हूँ हमारे महाविद्यालय के IQAC coordinator doctor Uday Manjare sir इनका सम्मान चिन्ह और पौधा देकर उनको सम्मान करें, उनका स्वागत करें। सबसे विनती कि जोरदार तालियों से स्वागत किया जाए। सर, आपने महाविद्यालय जीवन के क्रीड़ा व्यक्तित्व रह चुके हैं। मंच पर उपस्थित आज के कार्यक्रम के प्रमुख अतिथि माननीय डॉक्टर माधुरीताई चेंडके, सचिव श्री हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल Amravati तथा उप प्राचार्य DEGREE COLLEGE of PHYSICAL EDUCATION Amravati, इनका भी मैं आपको संक्षिप्त में परिचय कराना चाहूँगा। आपकी शिक्षा, आपने बीपीएड, एमपीएड तथा पीएचडी आपने किया है। उम्र के 14 साल से ही आप इस संस्था के प्रांगण में कार्यरत है और उन 26 जनवरी आरडी परेड एनसीसी 1900 इसमें आपने सदस्य करके आपने सहभागिता ली है। बचपन से ही आपको प्राचीन भारतीय पारंपरिक क्रीड़ा में विशेष रुचि रही है। आपके दादाजी मंडल के आद्य संस्थापक स्वर्गीय गुरु अंबादास पंत वैद्य तथा आपके पिताश्री गुरुवर्य पद्मश्री प्रभाकर वैद्य, इनके नेतृत्व में आपने कार्य किया है। आपने भारतीय व्यायाम प्रणाली के, जिसमें लाठी, काठी, तलवारबाजी, मलखाम, दांड पट्टा, जलती जोड़ी, बनेटी आदि पारंपरिक खेलों का प्रशिक्षण आपने मंडल में प्राप्त किया है। इसके प्रचार और प्रसार हेतु अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कई विदेशों में आपने अलग-अलग देशों में सहभागिता ली है, जिसमें America, Finland, Argentina, Brazil, Russia आदि देशों में प्रस्तुतिकरण आपने किया है। साथ ही आधुनिक खेल बास्केटबॉल, जिम्नास्टिक की भी आप खिलाड़ी रह चुकी है और उसके प्रशिक्षक करके भी आपने कार्य किया है। हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल के विभिन्न विभागों में भी आपका कार्य है। आप हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल की विद्यमान सचिव है, साथ ही महाविद्यालय की उप प्राचार्य पद पर कार्यरत है। मंडल द्वारा चलाए जाने वाले विभिन्न सामाजिक उपक्रम में आपका बहुमूल्य योगदान रहा है। महिलाओं के लिए हेल्पलाइन, उनको सक्षमीकरण तथा सेल्फ डिफेंस कार्यक्रम और उनको न्याय देने का कार्य, निरंतर कार्य आपके मार्गदर्शन में चलते आ रहा है। संत गाडगेबाबा Amravati विश्वविद्यालय के सीनेट के सम्मान्य सदस्य करके आपने कार्य किया है। आपको सामाजिक क्षेत्र कार्य में कार्य कर हेतु अहिल्याबाई होलकर राज्य स्तर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है तथा जिला पुलिस आयुक्त तो तेजस्विनी पुरस्कार से भी आपको सम्मानित किया गया है। और संत गाडगेबाबा Amravati विश्वविद्यालय द्वारा मान्यता प्राप्त degree college of physical education PhD अभ्यासक्रम की आप मार्गदर्शक है और भारतीय ज्ञान परंपरा हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल केंद्र की आप सम्मानीय पिया है। ऐसे हमारे इस कार्यक्रम के प्रमुख अतिथि माननीय डॉक्टर माधुरी चेंडके, मैं इनके स्वागत और सम्मान हेतु आमंत्रित करता हूँ। डॉक्टर अनिता गुप्ता इनको सम्मान चिन्ह और पुष्प इनको सम्मानित करें, इनका स्वागत करें। सभी से विनती कि जोरदार तालियों से स्वागत किया जाए। मंच पर उपस्थित आज के कार्यक्रम के लिए वक्ता तथा प्रमुख अतिथि माननीय डॉक्टर धनंजय जी देशमुख, संचालक सनशाइन हॉस्पिटल Amravati तथा सुप्रसिद्ध अस्थिरोग तज्ञ, खेल चिकित्सक तज्ञ PANJABRAO DESHMUKH वैद्यकीय महाविद्यालय Amravati आज यहाँ पर उपस्थित है। मैं उनके स्वागत हेतु आमंत्रित करता हूँ माननीय प्राध्यापक डॉक्टर संजय जी तीरथकर, उनका सम्मान चिन्ह तथा पुष्पगुच्छ देकर उनका स्वागत करेंगे। मंच पर उपस्थित इस कार्यक्रम आयोजन के प्रमुख माननीय डॉक्टर लक्ष्मीकांत जी खंडागड़े, शारीरिक शिक्षा विभाग प्रमुख, DEGREE COLLEGE OF EDUCATION Amravati। आपकी शिक्षा आपने बीपीएड, एमपीएड, पीएचडी और एनआईएस इन स्विमिंग में किया हुआ है। महाराष्ट्र शासन द्वारा आपको शिव छत्रपति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। आपके नेतृत्व में कई राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय स्विमिंग के खिलाड़ी आपने तैयार किए हैं। मैं आज के कार्यक्रम के आयोजन प्रमुख माननीय डॉक्टर लक्ष्मण खंडागड़े इनके स्वागत हेतु आमंत्रित करता हूँ। प्राध्यापक पुष्पक कोंडे सर का सम्मान चिन्ह तथा पुष्पगुच्छ देकर उनका स्वागत करें।
धन्यवाद सर। और मैं विनती करता हूँ माननीय डॉक्टर लक्ष्मीकांत खंडागड़े सर इस संगोष्ठी का प्रास्ताविक यहाँ पर करें।
मंच पर मंच पर विराजमान जो आज Shri degree college of physical education द्वारा संचालित एवं शिवाजी शिक्षण संस्था डॉक्टर PANJABRAO DESHMUKH वैद्यकीय महाविद्यालय इनके संयुक्त विद्यमान से खेल चिकित्सा एवं पुनर्वास इस सेमिनार का राष्ट्रीय स्तर का संगोष्ठी के आधार पर एक आयोजन किया जा रहा है। और इस आयोजन में क्योंकि जब खेल चिकित्सा जब वर्ड हमेशा आता है तो डॉक्टर से हमारा काफ़ी सारा घनिष्ठ संबंध दिखाई देता है। तो डॉक्टर के साथ होने के कारण ये आज का वन डे यानी एक दिन का जो सेमिनार है ये यहाँ पर आयोजित होने जा रहा है। इस आयोजन का मुख्य उद्देश्य जो है, क्योंकि स्पोर्ट्स में आने वाले जितने भी खिलाड़ी हैं, जितने भी अलग-अलग गेम से संबंधित आने वाले इंजुरी जो चोटें आती हैं वो बहुत सारी छोटी-छोटी मात्रा में दिखाई देती है, परंतु उसकी अज्ञानता होने के कारण, क्योंकि हमें फर्स्ट एड के माध्यम से, प्रथम उपचार के माध्यम से हमारे पास नॉलेज होता है, लेकिन बहुत बार कुछ ऐसी चोटें यहाँ पर होती हैं कि जिसका कुछ साल बाद, कुछ काफ़ी साल बाद भी वो बाहर आती है। तो ऐसी उसकी प्रिकॉशन लेने के लिए इसका आयोजन होना बहुत आवश्यक होता है। और Sports Medicine ऐसा एक माध्यम है कि जिसके माध्यम से अलग-अलग इंजुरी की प्रिवेंशन कैसी ली जाए, उसके प्रिवेंशन के माध्यम से हमें जानकारी कैसी दी जाए, तो इसके लिए ये आयोजन होना बहुत आवश्यक था। इसका एक मुख्य उद्देश्य दूसरा भी था कि साथ ही साथ जब इंजुरी को हम प्रिवेंशन के दौर से हम तैयार कर रहे हैं, तो उसी के साथ साथ एक जब हम खेलते हैं, खिलाड़ी अलग-अलग प्रकार से खेलना चाहते हैं, तो उस समय आहार ये भी बहुत आवश्यक होता है, क्योंकि न्यूट्रिशन डाइट अगर हमें प्रॉपर नहीं है तो हमारा परफॉर्मेंस के ऊपर उसका काफ़ी इफेक्ट होता है। हम काफ़ी देखते हैं क्रिकेट में बहुत सारी अलग-अलग इंजुरी होती हैं और वो इंजुरी होते होते काफ़ी सारा उसमें डेवलप होने के लिए काफ़ी सारा समय लगता है, और ऐसा समय क्योंकि एक छोटी सी इंजुरी उसका करियर वहाँ पर ख़त्म हो जाता है। तो ये इंजुरी के बारे में अगर हमें पहले से अगर ज्ञात अगर होता है, और हम यहाँ पर पीजी और यूजी के सभी विद्यार्थी यहाँ पर हैं, और इन सभी को, क्योंकि आने वाले समय में ये सभी प्रशिक्षक बनने वाले हैं, कहीं शिक्षक बनने वाले हैं और अलग-अलग खेल के मात्रा में जानकारी देने वाले हैं, तो इसलिए इनके साथ Sports Medicine की जानकारी भी होना बहुत आवश्यक है। और ये आयोजन करने का एक सर्वात मुख्य उद्देश्य हमारे सामने यही था। दूसरा था कि ये जो आयोजन करते समय कि डॉक्टर, क्योंकि हमारा एक पीडीएमसी के साथ एमओयू होने के कारण इनके साथ भी एक कोलैबोरेशन में एक हमारी एक्टिविटी यहाँ पर होनी चाहिए, और डॉक्टर्स अगर अच्छे मिल जाए, डॉक्टर्स की जानकारी अगर हमें दी जाए, तो ये अच्छी मात्रा में हमारा परफॉर्मेंस भी वहाँ पर डेवलप हो सकता है और एक अच्छा आयोजन वहाँ पर हो सकता है। तो इसीलिए मैं ज़्यादा समय ना लेते हुए, क्योंकि काफ़ी समय हमारा हो चुका है, तो ज़्यादा समय ना लेते हुए मैं यहीं पर अपने प्रास्ताविक को यहाँ पर विराम देता हूँ। और साथ ही साथ जो यहाँ पर मंच पर जितने भी हमारे डिग्निटरी यहाँ पर उपस्थित हुए हैं, उनका भी मैं तहे दिल से स्वागत करता हूँ। धन्यवाद।
धन्यवाद सर। हमारे बीच उपस्थित माननीय doctor Anup ji Vidhare, M S orthopaedics, Panjabrao Deshmukh तथा भाऊसाहेब देशमुख स्मृति वैद्यकीय महाविद्यालय यहाँ पर उपस्थित हैं। मैं उनके स्वागत के लिए आमंत्रित करता हूँ प्राध्यापिका अमृता साई, उनका सम्मान चिन्ह तथा उनका पुष्प दे स्वागत करेंगे। Thank you ma'am. मैं आज के इस राष्ट्रीय स्तर के संगोष्ठी के उद्घाटन कार्यक्रम के सम्मान्य उद्घाटक माननीय doctor A T Deshmukh, dean doctor PANJABRAO DESHMUKH वैद्यकीय महाविद्यालय Amravati, इनसे विनती करता हूं कि उद्घाटन पर भाषण करें और इस संगोष्ठी का उद्घाटन हुआ ऐसी घोषणा करें, ऐसे मैं उनसे विनती करता हूं।
Good morning. सुनाई दे रहा है आपको सबको? कोई सोया नहीं ना अभी तक? हम जहाँ क्लासेस लेते हैं वहाँ पहले हम लोगों को पूछना पड़ता है सब जाग रहे हैं कि नहीं। आज इस Sports Medicine और Rehabilitation पर आयोजित सेमिनार, National Seminar में उपस्थित मंच पर उपस्थित सभी महानुभाव तथा सभी टीचर्स और स्टूडेंट्स, आप सभी का मैं doctor PANJABRAO DESHMUKH MEDICAL COLLEGE की ओर से स्वागत करता हूं। और ये जो गोष्ठी का आयोजन किया है वो सब ऑर्गेनाइजर्स को भी धन्यवाद देना चाहता हूं और उनका अभिनंदन भी करना चाहता हूं कि ऐसी कोई एक वर्कशॉप आज आप, ऐसा कोई वर्कशॉप आज Amravati में आप अरेंज कर पा रहे हैं। मंच पर उपस्थित इस कार्यक्रम के अध्यक्ष व तथा DEGREE COLLEGE OF PHYSICAL EDUCATION के प्रिंसिपल Shri S P Deshmukh, S P Deshpande, हमको देशमुख की ज़्यादा आदत पड़ जाती है, माफ़ करना, डॉक्टर एस पी देशपांडे, वैसे ही इस कॉलेज के vice principal doctor Mrs Chendke, doctor Milind Jagtap जो हमारे साथी है, तथा डॉक्टर धनंजय देशमुख और डॉक्टर कंडागड़े जिन्होंने ये इस गोष्ठी का आयोजन किया है, तथा हमारे गुरु डॉक्टर विलेकर, डॉक्टर अनूप और उपस्थित सभी degree college of physical education के स्टूडेंट्स। जब मुझे बताया गया था कि Sports Medicine का एक वर्कशॉप ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, तो मैंने कोशिश की कि ये ढूंढने की कि Sports Medicine होता क्या है। हम जिस ब्रांच के डॉक्टर्स है, यानी एलोपैथी में काफ़ी सारी ब्रांचेस है, अलग-अलग ब्रांचेस है, अलग-अलग स्पेशलिस्ट है हर एक ब्रांच के, हर एक ब्रांच में सब स्पेशलिटीज होती है। जैसे डॉक्टर धनंजय ऑर्थोपेडिक सर्जन है, लेकिन वो Sports Medicine जो एक सब स्पेशलिटी है उसमें भी इंटरेस्ट रखते हैं, या फिर नी जॉइंट या जॉइंट रिप्लेसमेंट थेरेपी में भी इंटरेस्ट रखते हैं। ऐसे हर कोई का आजकल अपने एक एक सुपर स्पेशलाइजेशन और सब स्पेशलाइजेशन होते जा रहा है। यानी हो क्या रहा है कि जो डॉक्टर्स है वो एक विशिष्ट साइंस का ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज रख, रखने का कोशिश कर रहे हैं अपने स्पेशलाइजेशन का। जब मैंने जानकारी लेने की कोशिश की तो देखा कि Sports Medicine ये कोई स्ट्रक्चर्ड ब्रांच नहीं है मेडिसिन की, तो फिर क्या है? यानी जैसा हमारे यहाँ एमडी मेडिसिन रहता है, एमडी पैथोलॉजी रहता है, M.S. ऑर्थोपेडिक्स रहता है, वैसे कोई एमडी Sports Medicine या ऐसी कोई डिग्री या डिप्लोमा कहीं मुझे नजर नहीं आया। बाद में डिप्लोमाज है कुछ Sports Medicine के, लेकिन जो हमारी जो अथॉरिटी है नेशनल मेडिकल कमीशन, वो इसको रिकॉग्नाइज नहीं करती है। तो फिर क्या स्टेटस है Sports Medicine का, और स्पेशली आप स्टूडेंट्स के लिए क्या मायने रखता है Sports Medicine? अब Sports Medicine वैसे देखा जाए तो फिजिकल फिटनेस का एक ब्रांच है, और ये एक ऐसी ब्रांच है जिसमें सिर्फ डॉक्टर्स काम नहीं कर पाते। डॉक्टर्स क्या कर पाएंगे? यदि ट्रीटमेंट करना है, कोई फिजिकल इंजरी होती है, कोई ट्रीटमेंट करना है, कुछ फ्रैक्चर होता है तो उसका ट्रीटमेंट कर पाएंगे। लेकिन इसके सिवा Sports Medicine में बहुत कुछ है। जब आप फिजिकल फिटनेस की बात करते हो तो सबसे इंपॉर्टेंट रहता है कि आप अपनी कैपेसिटी कैसे बढ़ाओगे, आप इंजुरीज कैसे प्रिवेंट करोगे। तो इंजुरीज होने के बाद तो ट्रीटमेंट करना हमारा काम है, वो तो हो जाएगा, लेकिन फिर हर एक ट्रीटमेंट से उस एथलीट का जो करियर रहता है वो दाव पे लग जाता है। आपने देखा होगा कई एथलीट्स इंजुरी के कारण अपना पूरा करियर खत्म कर देते हैं। अभी एग्जाम्पल है अपने इंडियन क्रिकेट टीम के विकेट कीपर, एक एक्सीडेंट में इन्वॉल्व हो गए, पिछले एक डेढ़ साल से घर पे बैठे हैं। अब शायद उनका Rehabilitation हो चुका है, शायद वो आ पाएंगे, लेकिन वो डेफिनेटली एक बहुत बड़ा इश्यू रहता है हर एक स्पोर्ट्स पर्सन के लिए कि वो अपना फिजिकल फिटनेस कैसा रख सके, इंजरीज कैसे प्रिवेंट कर सके, और इंजरीज हो जावे तो उसका ट्रीटमेंट मैनेजमेंट कैसा हो पाए, उसका Rehabilitation कैसा हो पाए। ये सब चीजें Sports Medicine में आती है। तो इसमें का आप देखोगे तो सिर्फ ट्रीटमेंट पार्ट ये डॉक्टर्स कर सकते हैं, बाकी कौन करेगा? एथलीट्स को ट्रेन कौन करेगा? एथलीट्स को स्पेशल ट्रेनिंग कौन देगा? अभी तो ये ब्रांच इतनी स्पेशलाइज्ड होती जा रही है। मैं अभी कुछ महीने पहले मुंबई में एक सबसे बड़े हॉस्पिटल में था, जिसको कहते हैं रिलायंस कोकिलाबेन धीरूभाई अंबानी रिलायंस हॉस्पिटल, सभी ने सुना होगा नाम। आज इंडिया में का one of the top most hospital है। मैं जब वहां गया था तो उन्होंने मुझे पूरा हॉस्पिटल दिखाया, तो उनका जो टॉप मोस्ट फ्लोर है, पूरा एक फ्लोर हॉस्पिटल का, वो पूरा का पूरा Sports Medicine का है। तो मुझे, मैं अचरज हुआ कि बॉम्बे में तो जगह मिलना बड़ी मुश्किल है, अब्जों रुपए की तो एक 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 फ्लोर होगा वो। तो मैं जब वहां देखने गया तो पूरे, मुझे पहले यही समझ में नहीं आ रहा था कि पूरा फ्लोर क्यों है, क्योंकि वहां तो एक एक फ्लोर पे दो दो तीन तीन डिपार्टमेंट्स थे सब जगह, और यहाँ Sports Medicine के लिए एक पूरा इंडिपेंडेंट फ्लोर दे चुके हैं। तो जब वो मुझे दिखाने ले गए तो मैंने वहां देखा कि साइंटिफिकली Sports Medicine कैसा होना चाहिए। आप लोग में जब भी मुंबई जाने की आपको यदि अवसर मिलता है तो एक बार जरूर जाके देखिए कि एक एडवांस्ड Sports Medicine का सेंटर कैसा रहता है। वहां उन्होंने बड़े-बड़े रोबोट्स लाए इजराइल से, और एक एक रोबोट, कोई हैंड रोबोट है, कोई फुट रोबोट है, ऐसे स्पेशलाइज्ड रोबोट्स है। ये क्या करते हैं? ये रोबोट्स देखते हैं कि कौन सी मसल कितनी। अपन जब ट्रेनिंग लेते हैं तो ऐसा एक जनरल ट्रेनिंग रहता है, जिम गए, बॉडी बना लिए, ट्रेनिंग हो गया, कार्डियो किए, वेट्स किए। लेकिन एक एथलीट के लिए कुछ स्पेसिफिक मसल्स कैसे डेवलप किए जाए ताकि उसकी कैपेबिलिटी इंक्रीज हो। एक एग्जांपल दिया उन्होंने मुझे कि जसप्रीत बुमराह इंडियन बीसीसीआई की पूरी टीम वहां पे ट्रेनिंग लेती है वो सेंटर में, कॉस्टली सेंटर है। तो बोले जसप्रीत बुमराह आए थे हमारे यहाँ पे ट्रेनिंग के लिए, वो तो फास्टेस्ट बॉलर है, आपको पता है इंडिया का, लेकिन इंडिया नहीं वर्ल्ड में at present he is one of the best. तो मैंने उनको पूछा कि ऐसा उनमें क्या अभी उनको कौन सी अपनी काबिलियत बढ़ानी थी, थी ट्रेनिंग के लिए आए? तो उन्होंने बताया कि उनको इनपुट्स मिले थे कि इनकी थोड़ी स्पीड और बढ़ जाए तो और थोड़ा स्विंग वगैरह आ जाए तो उसमें बहुत फायदा होगा। तो उन्होंने फिर उसका पूरा डिटेल स्टडी किया, उनका हर एक मसल का, इंडिविजुअल मसल्स, और तुमको पता है बॉडी में कितने हजारों मसल्स रहते हैं, और वो रोबोटिकली उन्होंने डिसाइड किया कि कौन से मसल्स डेवलप करना है। उसका ट्रेनिंग हुआ और उसका रिजल्ट ये निकला कि दो चार महीने में उनका स्पीड भी बढ़ गया और उनकी कैपेबिलिटी भी बढ़ गई, कैपेसिटी भी बढ़ गई, और आज वो वर्ल्ड में के top, top most fast bowler में गिनती होती है उनकी। तो ये इंपॉर्टेंस है Sports Medicine का। सिर्फ एंकल इंजरी हो गई या हैंड इंजरी हो गई, लिगामेंट टियर हो गया, डॉक्टर धनंजय के पास गए, वो आर्थ्रोस्कोपी किया, आर्थ्रोस्कोपिकली उसको रिपेयर कर लिया, वो तो ट्रीटमेंट पार्ट हो गया, वो काफी जगह होता है। उससे इंपॉर्टेंट है कि आप फोकस्ड और स्पेशलाइज्ड सर्विसेज कैसे दे पाते हो। और ऐसे बहुत सारे स्पेशलाइज्ड सर्विसेज है इसमें। एथलीट ट्रेनिंग में स्पेशली इंटरनेशनल लेवल पे ये इतना ज्यादा डेवलप हो चुका है। इंडियन क्रिकेट टीम के साथ एक साइकोलॉजिस्ट रहता है, इंडियन टीम के साथ फिजियोथेरेपिस्ट की पूरी टीम रहती है, काफी सारे प्लेयर्स खुद का फिजियोथेरेपिस्ट रखते हैं, इनके न्यूट्रिशनल एक्सपर्ट्स रहते हैं इनके साथ। ये टीम जब जाती है तो ये कोई पंद्रह सोलह सत्रह लोग नहीं जाते हैं, इनका पूरा जो एक ग्रुप रहता है, सपोर्ट सिस्टम रहता है, उसको लेके जाते हैं ये लोग। तो ये जो ट्रेनिंग है ये पूरा Sports Medicine का पार्ट है। एथलीट ट्रेनिंग, फिजियोलॉजी, आपको पता नहीं होगा ये लोग कितना उसके ऊपर अभी अपन इतना एडवांसेस हुए हैं इसमें, <clears throat> aerobic, anaerobic, metabolism, BMR, क्योंकि जब एक एथलीट <clears throat> जब वो ट्रेनिंग लेता रहता है या फिर जब वो पार्टिसिपेट करता है तो उसका बेसिक मेटाबॉलिज्म कितना बढ़ना चाहिए और कहाँ तक के वो सस्टेन कर पाएगा, कहाँ एरोबिक खत्म हो गए, कहाँ एनारोबिक चलो, ये एक साइंस है। आप इसमें जितना स्पेशलाइजेशन करोगे आगे चल के आपको बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी। बड़ा नया साइंस है sports medicine as a subject. ये फिफ्टीज, सिक्सटीज, सेवेंटीज में शुरुआत हुई इसकी, जबकि मेडिसिन के सब सब्जेक्ट्स तो सेंचुरीज ओल्ड है। और अभी कहाँ आपने समझ में आ रहा है कि नया नया क्या इसकी क्या क्या आवश्यकता है इस सब्जेक्ट में। तो जो भी इस सब्जेक्ट में स्पेशलाइजेशन करना चाहता है, और मुझे तो ऐसा लगता है कि जितने PHYSICAL EDUCATION वाले स्टूडेंट्स हैं इन सभी के लिए ये सब एप्लीकेबल है। आप उसके स्पेशलिस्ट बनो या ना बनो, लेकिन आप यदि ये समझ लोगे तो आपको बहुत फायदा हो। सिर्फ वर्जिश करने से फायदा नहीं होने वाला होगा, उससे भी फायदा होगा, फिजिकल फिटनेस तो आएगा ही आएगा, लेकिन जो स्पेशलाइज्ड फिटनेस चाहिए अपने को, वो यदि आप Sports Medicine के थ्रू से यदि आप अचीव कर पाए तो आप डेफिनेटली इस सब्जेक्ट में आपको फ्यूचर में बहुत स्कोप रहेगा। तो इसलिए एज अ स्पेशलाइजेशन सोचो इस बारे में कि आप क्या कर सकते हो। स्पेशली वेस्टर्न यूरोपियन कंट्री में ये बड़ा डेवलप्ड ब्रांच है। मुझे पता नहीं, एक उनका इंटरनेशनल और ऑर्गेनाइजेशन भी है, इवन इंडियन एसोसिएशन है Sports Medicine आए। तो आप भी एसोसिएशन बनाइए, कॉलेज लेवल पे बनाइए, उसका एफिलिएशन लीजिए, उनके कुछ कोर्सेस रहते हैं, वर्कशॉप्स रहते हैं, उसको अटेंड कीजिए। बड़े-बड़े सेंटर्स है, वहां जाके देखिए कैसा होता है Sports Medicine। आप वहां जाके, मैं जब पहली बार कोकिलाबेन गया और वहां देखा तो I was surprise कि इस लेवल पे अभी काम हो रहा है। या आप यहाँ बैठ के सिर्फ थ्योरी पढ़ के आपको उतना नॉलेज नहीं मिलेगा जब तक कि आप ये ऐसे बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट्स नहीं देखते, बड़े-बड़े फैसिलिटीज नहीं देखते हैं। फिर आप कोशिश कीजिए कि आप क्या कर सकते हो, अपने कॉलेज के लेवल पे भी क्या डेवलपमेंट कर सकते हो। डेफिनेटली आपको इसमें बहुत मदद होगी। मैं आपका ज़्यादा समय नहीं लूँगा, मुझे पता है आपको स्पेशलिस्ट लोगों से सुनना है। इस मौके पर फिर से मैं ऑर्गेनाइजर्स को धन्यवाद देता हूँ, सब स्टूडेंट्स को भी धन्यवाद देना, देना चाहूँगा और ऐसे अपेक्षा करता हूँ कि ये वर्कशॉप होने के बाद एटलीस्ट आप में से कुछ तो स्टूडेंट्स Sports Medicine में इंटरेस्ट डेवलप करोगे। इस आशा के साथ मैं अपने शब्द को विराम देता हूँ। धन्यवाद।
अच्छा, और अंत में जिस काम के लिए मैं खड़ा हो गया था कि आज का ये जो Sports Medicine and Rehabilitation पे National Level Seminar है, इसका ऑफिशियल उद्घाटन हुआ ऐसा मैं डिक्लेयर करता हूँ। धन्यवाद।
धन्यवाद सर। निश्चित रूप से आपने जो मार्गदर्शन किया है, हमारे विभिन्न राज्यों से आए हुए सभी इस संगोष्ठी के प्रतिनिधि इसका अवलोकन करेंगे और इस Sports Medicine का काफ़ी फायदा हमारे इस खेल क्षेत्र में होता है और आपके संस्था के साथ जो हमारा में एमओयू हुआ है उस माध्यम से हमारे छात्रों को इस अभ्यासक्रम में और बेहतरीन फायदा होगा, इसे मैं आशा करता हूँ। और Sports Medicine के माध्यम से जो हमारी विभिन्न समस्याएं खेल में आती है उसका निराकरण करने के लिए हमारे सभी यहाँ उपस्थित प्रतिनिधि उसका फायदा लेंगे, ऐसी मैं आशा करता हूँ। Thank you, thank you very much sir. मैं इसके पश्चात यहाँ पर आमंत्रित करता हूँ आज के कार्यक्रम के प्रमुख अतिथि माननीय डॉक्टर सौ माधुरीताई चेंडके, सचिव श्री हनुमान व्यायाम प्रसार Amravati, अपना यहाँ पर मार्गदर्शन करें। डॉक्टर माधुरीताई चेंडके।
सर्वप्रथम विद्या की देवी माँ सरस्वती, इनके चरणों में मैं नमन करती हूँ। श्री हनुमान व्यायाम सारक मंडल के आद्य संस्थापक स्वर्गीय अंबादास पंत जी वैद्य तथा अनंत कृष्ण वैद्य, इनके स्मृति को अभिवादन करती हूँ। आज के Sports Medicine and Rehabilitation इस National Seminar में मंच पे उपस्थित सम्माननीय डॉक्टर देशपांडे सर, अध्यक्ष तथा principal of DEGREE COLLEGE of PHYSICAL EDUCATION, doctor Deshmukh sir, dean doctor PANJABRAO DESHMUKH MEMORIAL MEDICAL HOSPITAL, doctor Jagtap sir, doctor Khandagale sir, doctor Deshmukh sir, doctor Vidhay sir तथा उपस्थित सर्व प्राध्यापक वर्ग और स्टूडेंट्स। मैं सबसे पहले आप लोगों को ये बताना चाहती हूँ कि जब हम PHYSICAL EDUCATION की बात करते हैं उस वक्त मन में ख्याल आता है कि अलग-अलग स्पोर्ट्स के बारे में जानकारी, एजुकेशन और PHYSICAL EDUCATION teacher के लिए उसकी तैयारी।
इसमें Sports Medicine कहाँ से आ गया? तो मुझे आप लोगों को थोड़ा सा अपने हिस्ट्री में लेके जाना है, अपने संस्था की हिस्ट्री में लेके जाना है। आप लोगों को पता है कि 1914 साल में हमारी संस्था की स्थापना हुई। उस वक्त कुश्ती का अखाड़ा ये रूप में हमारे संस्था की शुरुआत हुई थी। फिर उसमें ना जो भारतीय स्वातंत्र्य संग्राम में एक अपना योगदान ये संस्था ने एक उसका उद्देश्य रखा था और उस माध्यम से उसमें भी बहुत सारा काम संस्था के कार्यकर्ताओं ने किया है, आप लोगों को सभी को पता है। आ, लेकिन हमारे जो संस्थापक थे अंबादास पंत जी वैद्य, इनका विजन बहुत ज्यादा बड़ा था। जैसे आप लोगों को पता है कि देश विदेशों में टीम हमारी अभी नहीं तो 1928 से ज-, आ, भेजते आ रहे हैं और ये टीम सिर्फ अपने व्यायाम का प्रचार प्रसार करने के लिए नहीं थी, तो अपने शारीरिक शिक्षा में हायर स्टडी भी किस तरीके से हो, इसका भी एक, आ, जो एजुकेशन है हमारे ना बच्चों को मिले, हमारे संस्था द्वारा वो आगे लेके जाए। इसलिए आ, 1928 में हमारे डॉक्टर कोकड़ेकर जो कार्यकर्ता थे वो जर्मनी भेजे। किस लिए? तो शारीरिक शिक्षा में पीएचडी के डिग्री के लिए। आप सोचिए कि 1928 उस वक्त अपना जो देश वो पारतंत्र में था, अंग्रेजों के रूलिंग में था, उस वक्त इस तरीके का सोचना और सिर्फ नहीं सोचना तो वहां पे भेजना भी। आजकल अपने पास में कंप्यूटर्स है, हाथ में मोबाइल है, एक क्लिक में हम दुनिया में किसी भी कोने में संपर्क स्थापित कर सकते हैं। लेकिन उस वक्त जहाँ पे टेलीफोन भी नहीं था, ऐसे में सिर्फ टेलीग्राम से कांटेक्ट किया जाता था और वो टेलीग्राम पहुंचने भी तीन-तीन महीने लगते थे। ऐसे परिस्थिति में दूर देशों से संपर्क प्रस्थापित करके हमारे कार्यकर्ताओं को वहां पे भेजना, ये सच में एक बहुत बड़ी बात है। तो उस मुताबिक 1928 को जर्मनी में भेजा गया है हमारे डॉक्टर कोकड़ेकर, और वहाँ पे उन्होंने पीएचडी डिग्री हासिल की और उन्हीं के ना माध्यम से जो बर्लिन ओलंपिक के हमारी टीम गई 1936 में और अपना जो प्रदर्शन वहाँ पे किया, आप लोगों को पता है कि उसका एप्रिसिएशन मेडल राष्ट्राध्यक्ष ने, तत्कालीन जो राष्ट्राध्यक्ष उन्होंने अपने संस्था के टीम को दिया था। उसके बाद में जापान में भी हमारे ना दो कार्यकर्ता भेजे गए, वहाँ पे जूडो सीखना और अपना आर्चरी का वहाँ पे प्रदर्शन करना। तो जूडो सीख के डॉक्टर, सॉरी रघुनाथ राव खानीवाले सर जो थे वो बेस्ट आर्चर थे, माने उनका आर्चरी का जो स्किल था वो इतना अच्छा था कि देखने वालों को जो जादू जैसा लगता था।
लेकिन ज्ञानेश्वर जी देशपांडे और रघुनाथ राव खानी वाले दो वहाँ पे ना भेजे गए और उन्होंने वहाँ पे अपने आर्चरी का भी डेमोन्स्ट्रेशन दिया और जूडो सीखा। ज्ञानेश्वर जी देशपांडे वहीं पे फिर आज़ाद हिंद सेना में ज्वाइन हुए सुभाष चंद्र बोस जी के साथ में, और वो शहीद हुए अपने देश के लिए। और खाने वाले जी जो है वो उन्होंने भारत में सर्वप्रथम जूडो ये खेल लाया, उसका प्रचार प्रसार करके उसको आगे बढ़ाया। ये हमारे संस्था की देन हम बोल सकते हैं अपने भारतवर्ष में। अब ये होते होते आ, संस्था में आगे चल के जब आफ्टर इंडिपेंडेंस एक एजुकेशन शारीरिक शिक्षा का महाविद्यालय खोला गया और वो अलग अलग उसमें जो फैकल्टी है वो चल आगे चल रही, लेकिन आ, उसके बीच में डॉक्टर बापट करके ना बहुत अच्छे एक फैकल्टी थे, तो उनका एक सुझाव था कि Sports Medicine अपने यहाँ पे शुरू होना चाहिए। और 1971-72 में हमारे यहाँ पे डॉक्टर एस डब्ल्यू गणोरकर जी थे, जिनको संस्था द्वारा रोम में भेजा गया और रोम की यूनिवर्सिटी में, और वहाँ पे उन्होंने higher education in sports medicine ये हासिल करके डिप्लोमा इन Sports Medicine की डिग्री 1971-72 में उन्होंने हासिल की, जो संस्था द्वारा वहाँ पे भेजा गया। और उसके बाद में 1975 को डॉक्टर एन एन मुर्के जी इनको भेजा गया। ये दोनों भी हमारे संस्था के कार्यकर्ता थे और उन्होंने international course in sports medicine जिसका आयोजन British association of sports medicine इन्होंने किया था लंदन में। तो लंदन में ये डिप्लोमा इन Sports Medicine की उन्होंने भी डिग्री हासिल की और इस तरीके से अपने यहाँ पे Sports Medicine के कार्य में बहुत अच्छा काम शुरू हुआ, जिसमें इसको आगे ले आगे लेके जाने के लिए Maharashtra state association of sports medicine इसकी अपने मंडल में स्थापना हुई 1974 में। और इस एसोसिएशन के माध्यम से अलग-अलग कॉन्फ्रेंसेस Sports Medicine की यहाँ पे आयोजित की गई और अलग देश अलग-अलग देशों से जो इस पर्टिकुलर फील्ड से संबंधित एक्सपर्ट्स थे वो यहाँ पे उस सेमिनार के National Seminar कॉन्फ्रेंस कॉन्फ्रेंस के लिए वो आते थे और इस तरीके के अलग-अलग कॉन्फ्रेंस हमारे संस्था में ऑर्गेनाइज होते गए। जैसा अभी डॉक्टर देशमुख सर ने बताया कि Sports Medicine यानी क्या, तो sports medicine is a branch of medicine which deals with physical fitness treatment and prevention of injuries. और ये अभी चालू दौर में बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट ब्रांच है, क्योंकि जैसा आप लोगों को पता है कि अलग-अलग खेलों में जो इंजुरीज होती है तो वो ना हो, माने किस मूवमेंट से कौन सी इंजुरी होती है वो ना हो, ये पहले से ही यदि आ, बताया जाता है या फिर हम उसको पढ़ते हैं तो वो जहाँ तक हो सके उसका प्रिवेंशन होता है। दूसरा कि जब ग्राउंड में इंजुरी होती है तो वहां पे जो कोचेस या फिर प्लेयर्स होते हैं उन्होंने क्या फर्स्ट एड देनी चाहिए, वो बहुत ज्यादा जरूरी है। मान लो कि खेलते खेलते पैर में मोच आ गई, पैर में मोच आने के बाद कौन सी फर्स्ट एड हम देते हैं ये हमने सोचना चाहिए। पीछे एक बार ऐसा हुआ था, एक लड़की के पैर में मोच आ गई और वहां तक फर्स्ट एड का सवाल है, उसको आइस ट्रीटमेंट देना चाहिए, कोल्ड ट्रीटमेंट, तो उसका पैर गर्म बाल्टी में डाल दिया। तो इस तरीके का जो आ, होता है गलत, तो वो because of short of knowledge होता है। इसलिए हमें उस पर्टिकुलर चीज की जानकारी हो, इसीलिए Sports Medicine हमारे फील्ड में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जब हम खेलते हैं तभी बहुत ज़्यादा इंजुरी होने के चांसेस होते हैं। तो जब फर्स्ट ऑफ पहले में इंजुरी होती है तो हमने कौन सी फर्स्ट एड देनी चाहिए और डॉक्टर तक पहुंचने तक कौन सा केयर लेना चाहिए, ये हर किसी को पता होना चाहिए, सिर्फ कोचेस को नहीं तो प्लेयर्स को भी, ताकि उसकी इंजुरी आगे ना बढ़े। तो ना इस तरीके का ये बहुत इम्पोर्टेंट ब्रांच है Sports Medicine का, और हमारे स्टूडेंट ने इसका जो नॉलेज है वो ज़रूर रखना चाहिए। हमारे ना, जो एम पी एड कोर्स है, पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्स, इसमें ये स्पेशलाइजेशन का सब्जेक्ट है और हम चाहते हैं कि उन लोगों ने तो खासकर इसका बहुत ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए कि हम किस तरीके से इसे सीखें। और ये बहुत अच्छा आयोजन हमारे कॉलेज ने और PANJABRAO DESHMUKH MEDICAL COLLEGE के संयुक्त विद्यमान में यहाँ पे आयोजित हो रहा है। और इस आ, सेमिनार में जो तज्ञ एक्सपर्ट्स डॉक्टर यहाँ पे इसके बारे में हमें जानकारी देंगे, ये आप लोगों के लिए आ, सभी हमारे कोचेस और प्राध्यापकों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगी। और आ, इसके लिए हम PANJABRAO DESHMUKH MEDICAL COLLEGE का आ, मन से धन्यवाद करते हैं कि आपने एक इस दृष्टि से एक पहल की और हमारे स्टूडेंट को, हमारे प्राध्यापकों को इसका मौका दिया सीखने का आपके एक्सपर्ट डॉक्टर के माध्यम से। और ना ये जो आयोजन है सिर्फ अभी के लिए नहीं, तो हम इसको आगे भी लेके जाना चाहेंगे, क्योंकि इसी हॉस्पिटल के साथ हमारे कॉलेज का एक एमओयू भी हुआ है और इस एमओयू के तहत हम आगे भी पूरा साल भर अलग-अलग एक्टिविटी लेंगे, ऐसे हमें एक प्लानिंग करना है। और इस एक्टिविटी में सभी का सहयोग, सभी का सहकार्य उतना अपेक्षित रहेगा। आ, मैं फिर से एक बार सभी PANJABRAO DESHMUKH हॉस्पिटल के अथॉरिटीज़ का मन से धन्यवाद करती हूँ और आ, मुझे यहाँ पे बुलाया और आपसे दो शब्द कहने का मौका दे, इसलिए आयोजकों का भी अभिनंदन करती हूँ, आभार व्यक्त करती हूँ। धन्यवाद।
धन्यवाद मैडम। निश्चित रूप से हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल के विभिन्न गतिविधि तथा Sports Medicine के क्षेत्र में जो संस्था ने कार्य किया है 1974 से आज तक लगातार करते आ रही है, उसके बारे में आपने संक्षिप्त में जानकारी यहाँ पर प्रस्तुत की है। और आने वाले समय में PANJABRAO DESHMUKH वैद्यकीय महाविद्यालय हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल के संयुक्त विद्यमान से काफ़ी इस क्षेत्र में और हम कार्य करेंगे, ऐसी हम आशा करते हैं और आपका धन्यवाद व्यक्त करता हूँ। इसके पश्चात मैं यहाँ पर आमंत्रित करता हूँ आज के कार्यक्रम के सम्मान्य अध्यक्ष माननीय डॉक्टर एस पी देशपांडे, प्राचार्य DEGREE COLLEGE OF PHYSICAL Amravati, यहाँ पर मार्गदर्शन करें।
DEGREE COLLEGE OF PHYSICAL EDUCATION और doctor PANJABRAO DESHMUKH MEMORIAL MEDICAL COLLEGE, इन दोनों संस्थाओं के संयुक्त प्रयास से आयोजित इस Sports Medicine and Rehabilitation National Level Seminar के लिए उपस्थित इस कार्यक्रम के उद्घाटक आदरणीय doctor A T Deshmukh, dean, a, PANJABRAO DESHMUKH MEMORIAL MEDICAL COLLEGE, साथ ही साथ यहाँ पर उपस्थित उस संस्था के सीनियर प्राध्यापक और वहाँ का आईक्यूएसी जो संभालते हैं, आईक्यूएसी के कोऑर्डिनेटर डॉक्टर जगताप सर, महाविद्यालय से उपस्थित सीनियर मार्गदर्शक डॉक्टर विलेकर साहब यहाँ पर खड़े हैं, हमारे साथ उपस्थित है। इनके साथ जो लोग हमें आने वाले समय में मार्गदर्शन करने की करेंगे इस सेमिनार के अंतर्गत, वैसे experts doctor Dhananjay Deshmukh, doctor Anup Vidale, doctor Mahendra ji Gude, Mahendra ji Gude वो भी आने वाले हैं, अभी किसी कारणवश इस कार्यक्रम में उपस्थित नहीं। साथ ही साथ यहाँ पर उपस्थित हमारे सभी ज्येष्ठ प्राध्यापक, हमारे आईक्यूएसी के कोऑर्डिनेटर डॉक्टर उदय मांजरे और सभी विद्यार्थी मित्रों, यहाँ पर ये जो आयोजन हो रहा है वो हमारे लिए सही में एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, सुवर्ण संधि हम जिसे कहते हैं, क्योंकि यह जो क्षेत्र है जिसे Sports Medicine कहा गया, इसकी एक अम्ब्रेला टर्म है स्पोर्ट्स साइंस। आज सिर्फ स्पोर्ट्स को कोई सिर्फ प्रैक्टिस और कोचिंग यहाँ तक आप सीमित नहीं रख सकते।
अगर इसके साथ में साइंस और टेक्नोलॉजी अगर जुड़ती है तो ही जो अपेक्षित परफॉर्मेंसेस है वो आते हैं। परफॉर्मेंस दिलाना एक बात है और दूसरा इंजुरी से बचना ये भी बहुत अनिवार्य है, क्योंकि कई इंजुरीज ऐसी होती है कि जो जिंदगी भर हमें फिर उसकी तकलीफ होती रहती है। तो इसके लिए यह सभी चीजों की जानकारी हमें रहना बहुत अनिवार्य है। मुझे याद है कि मैं 2016 में एक हंगेरी बुडापेस्ट गया था, वहां पर मैंने एक कॉन्फ्रेंस अटेंड किया था सर, वो था परफॉर्मेंस एनालिसिस से रिलेटेड। और जब हम वहां पर गए तो हमने देखा कि परफॉर्मेंस एनालिसिस यहां तक तो ठीक है कि क्या परफॉर्मेंस दे रहे, मगर how to enhance the performance, यह बात जब आती है तो उस वक्त उसके साथ में without technology, without science, you can not enhance your performance after certain limit. तो यह जो माइन्यूट चीजें होती है वो चीजों को हमको जानना अत्यंत आवश्यक है। आज हम जो परफॉर्मेंस देते हैं उसके लिए कड़ी मेहनत करते हैं, हमारे कोचेस हमको नए नए टेक्निक्स उसके बारे में पढ़ाते हैं, उनका हम सराव करते हैं और उसके आधार पर अपना परफॉर्मेंस हम दिखाने की कोशिश करते हैं, मगर उसे एक लिमिट है, उसके आगे हम नहीं बढ़ पाते जब तक हमारे साथ में साइंस टेक्नोलॉजी ना जुड़े। और इसलिए हमें यह प्रयास करना भी अत्यंत आवश्यक है कि किस प्रकार से हम इसका इस्तेमाल हमारे परफॉर्मेंस एनहांसमेंट में करेंगे। आप में से बहुत सारे जो हमारे विद्यार्थी हैं आने वाले दिनों में कहीं ना कहीं कोचेस करके काम करेंगे, तो ये कोचिंग का जो क्षेत्र है वो भी अभी बहुत बढ़ गया है, वो उसका वो मल्टी डायनामिक ऐसा क्षेत्र बनते जा रहा है। मैंने वहां पर देखा एक कंपनी ने उनका डेमोन्स्ट्रेशन रखा था, वो कंपनी का नाम भी मुझे याद है, हडल कंपनी थी, और उनके पास में वियरेबल सेंसर्स थे। आज तो अपने शरीर पर आप सेंसर्स को धारण करिए और आपका परफॉर्मेंस देते रहिए, तो वो सेंसर्स आपको बताते हैं कि आपके चीजों की इसमें क्या कमियां हैं। जैसे सर ने भी काफी अच्छा उदाहरण दिया कि कोई मसल है उसके ऊपर हमें कार्य करना है, इतने कम लेवल पे हमको जाकर जब हम काम करेंगे। आप बायोमैकेनिकल एनालिसिस के बारे में अच्छी बात ही जानते हैं, तो वहां पर किस प्रकार से मूवमेंट होता है, जिसे हम मूवमेंट एनालिसिस भी बोलते हैं, तो मूवमेंट कैसे रहना चाहिए और कौन से मूवमेंट करेक्ट होते हैं जो आपके परफॉर्मेंस को इंडर करते हैं। जब हम जैवलिन थ्रो करते हैं तो उसका एक एंगल जो होता है वो हमने मेंटेन करना है। अगर वो हमारा 45 का अगर एंगल हम मेंटेन करेंगे तो थ्रो हमारा काफी दूर तक जा सकता है कम एफर्ट्स में। तो ये जो चीजें होती है ये शायद आप लोग पढ़ते हो, मगर इनको हम कभी हमारे मैदानों में इस्तेमाल नहीं कर सकते, या करते भी है तो हमने उसको किया कि नहीं उसको ऑब्जर्व करने के भी टूल्स हमारे पास आज की तारीख में नहीं है। तो ये जो टूल्स होते हैं इन टूल्स को हमें डेवलप करना पड़ेगा।
ऐसे कुछ टूल्स ऑलरेडी अवेलेबल है, उन टूल्स को लेकर अगर हम काम करेंगे तो हमारा परफॉर्मेंस अच्छा होगा। दूसरी बात आती है कि जो Sports Medicine का क्षेत्र है वो उससे थोड़ा अलग, ये परफॉर्मेंस के तरफ जाएगा। और मेडिसिन जब हुआ, जैसे उसमें फिर तुम्हारा डाइट होता है, हमने एक हमारे संस्था ने एक पेटेंट भी लिया है इसके ऊपर स्विमर्स का, कि डाइट का इफेक्ट कैसे स्विमर्स के परफॉर्मेंस पे होता है, उसके लिए हमने एक एप्लीकेशन भी डेवलप किया और उसके आधार पर हमें एक पेटेंट भी ग्रांट हो गया है। तो जब हम देखते हैं कि हर चीज, आपका डाइट हो या फिर आपका जो प्रैक्टिकल प्रैक्टिस सेशन हो, आपको दिया जाने वाला वार्म अप हो, ये सभी चीजें आपके परफॉर्मेंस को कहीं ना कहीं इंपैक्ट करती है और इन चीजों को हमने अभी गौर करने की जरूरत है। इंटरनेशनल लेवल पे हम जब देखते हैं कि माइक्रो सेकंड्स में विनर डिसाइड होते हैं, कितनी कंपटीशन अगर है तो ऐसी स्थिति में हमारी तैयारी भी उसी प्रकार की होनी जरूरी है। और उसके लिए जब हम प्रयासों में भिड़ेंगे तो जाहिर है कि हम पूरा जब जिल झोंक के काम करते हैं तो ऐसे वक्त हमें खुद की भी सुध नहीं रहती और इंजुरीज होने की संभावनाएं होती है। तो यहाँ जब इंजुरीज की बात आती है तब हमारा Sports Medicine का क्षेत्र हमें कार्य मदद कर सकता है। तो हमें बड़ी खुशी है कि PANJABRAO DESHMUKH MEMORIAL MEDICAL COLLEGE के साथ में हमारा जो एमओयू हुआ, उनके माध्यम से एक मेडिकल साइंस के जो एक्सपर्ट्स है वो हमारे साथ में जुड़े हैं और हम सराहना करते हैं उनके प्रयासों की कि किस प्रकार से वो खुलकर इस बात के लिए हमें मदद करने के लिए तैयार है। और ये भी उन्होंने देशमुख सर ने काफी अच्छा कहा कि ये कोई एक अकेला मेडिकल प्रैक्टिशनर ये बात नहीं कर सकता जब तक हम स्पोर्ट्स साइंस वाले लोग उनके साथ जुड़ेंगे। तो अभी ये जो हमारा एक दूसरे का जो एक अमलगमेशन है, उन जो हम दोनों की जोड़ है, यह अगर हम साथ में मिल जाए तो ही आने वाले दिनों में Amravati यह मेडिकल साइंस में पर्टिकुलरली Sports Medicine में एक अच्छा खासा सेंटर करके निर्माण हो सकता है और ऐसे मिले जुले प्रयास हमें करने की जरूरत है। और इसके लिए पहल, अ, सर के माध्यम से, सर के नेतृत्व में, देशमुख सर के नेतृत्व में हमारे PANJABRAO DESHMUKH MEMORIAL MEDICAL COLLEGE ने की है और हम उनको अभी पूरा साथ देने के लिए तैयार है। आप सभी लोगों ने अपने इस प्रकार की जो भी समस्याएं, कठिनाई हैं, वो लेकर सामने आए। हमारे यहाँ से जो कोऑर्डिनेटर करके हमारे खंडागले सर यहाँ पर कार्य करते हैं, उनके माध्यम से हम वो समस्याएं आने वाले दिनों में, आ, इन्हीं सभी एक्सपर्ट्स के पास पहुंचाएंगे और उसके माध्यम से उसका अच्छा समाधान ढूंढने की कोशिश करेंगे। कुछ अच्छे रिसर्च इसके माध्यम से सामने आएंगे, ऐसी मैं आशा करता हूं। और काफी वक्त हो गया है इस इनॉग्रेशन में, आपको जिनको सुनना है वो सभी लोग यहाँ पर उपस्थित है। मैं ज्यादा वक्त न लेते हुए एक बार पुनः हमारे संस्था की ओर से हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल और DEGREE COLLEGE OF PHYSICAL EDUCATION इस महाविद्यालय की ओर से PANJABRAO DESHMUKH MEMORIAL MEDICAL COLLEGE के सभी जो प्राध्यापक यहाँ पर उपस्थित है, उनकी जो डीन साहब यहाँ पर उपस्थित है और जो उनकी मैनेजमेंट, सभी का आभार व्यक्त करता हूँ। और एक अच्छा आने वाले दिनों में एक अच्छा सेंटर यहाँ पर अपने आप ही निर्माण हो, ऐसी अपेक्षा करता हूँ। आप सभी लोगों को इस कार्यक्रम को आपने रजिस्टर्ड किया और आप उपस्थित हो, आपको भी धन्यवाद देता हूँ और अपने शब्दों को विराम देता हूँ। धन्यवाद।
धन्यवाद सर। निश्चित ही आपके नेतृत्व में, आपके मार्गदर्शन में महाविद्यालय जो कार्य कर रहा है, आने वाले समय में इस महाविद्यालय में पढ़ने वाले सभी छात्र, फैकल्टीज, इनको मेडिसिन जो Sports Medicine है और मेडिकल साइंस है, इसके माध्यम से जो होने वाली इंजरी है उनका प्रिवेंशन किस प्रकार से किया जाए, इसका फ़ायदा निश्चित रूप से होगा। और जो राष्ट्रीय स्तर पर इस संगोष्ठी का हमने आयोजन किया है उसका फल निश्चित रूप से होगा, ऐसी मैं आशा करता हूँ। और मैं आज के इस उद्घाटन कार्यक्रम का औपचारिक आभार व्यक्त करने के लिए आमंत्रित करता हूँ प्राध्यापक Pushpak Konde.
Thank you so much, Ashish sir. Honorable dignitaries, esteemed guests, speakers, participants, and delegates, good morning, everyone. On behalf of organizing committee, I extend my heartfelt thanks to the collective efforts and commitment that has made this seminar a resounding success. Our deepest gratitude goes to our esteemed speakers whose expertise and insight will illuminate our understandings of sports medicine and rehabilitation to our participants. Behind the scenes, there has been a dedicated team who tirelessly efforts have been instrumental in organizing the seminar. I very first extend my heartfelt gratitude to each and every person over here sitting here for gracing this national level seminar on sports medicine and rehabilitation with your presence. I present a profound gratitude towards Dr. A.T. Deshmukh sir, Dean, Dr. PANJABRAO, Desh-, PANJABRAO alias BHAUSAHEB DESHMUKH MEMORIAL MEDICAL COLLEGE, Amravati, for inaugurating this seminar. A special thanks to the President of the seminar, Dr. S.P. Deshpande sir, Principal DEGREE COLLEGE of PHYSICAL EDUCATION, Amravati. I extend my gratitude towards Dr. Milind Japta sir, with whose efforts we have this memorandum of understanding, and under this MOU we have organizing we have organized this seminar. We are also thankful to the backbone of this organization, Dr. Madhuri Chendke ma'am, for her tireless support and guidance. A special thanks to Dr. Lakshmikant Khandagale sir, Head Department of Physical Education, for his mentorship and presenting the introduction of the inaugural function. We extend our gratitude towards coordinator of the seminar, Dr. Dhananjay Deshmukh sir, for his guidance in organizing the seminar and also accepting the invitation as the resource person of our participants.
As we conclude this inaugural functions, it is essential to acknowledge the collective efforts and commitment that has made this seminar a resounding success. Our deepest gratitude goes to our esteemed speakers. As we all know, there is a tireless team such as Assistant Professor Ashish Hatekar sir, Assistant Professor Amrita ma'am, Vaibhav, Ashok, Abhishek, Rajwal, Sakshi, Ananddeep, Palak, Khushali, Nakul, Ram, and Vaishnavi, who have been working so hard for organizing this seminar. Last but not least, a special thanks to all the participants and the staff members of Degree College of Physical Education and PDMMC who have joined in, in an offline mode and online mode for us. Thank you so much. And our next session will start just in 10 minutes. So please be here. Thank you. Thank you so much, ma'am.
धन्यवाद पुष्पक सर। अभी यहाँ पर 10 मिनट का आपका अवकाश के बाद में फिर सेशन चालू होगा। आप सभी यहाँ पर ही बैठे रहेंगे, अतिथियों का यहाँ पर जाने के बाद में।
आप में से बहुत सारे लोगों को जब अपन पेट पे सोते और पैर खींचते हैं आपको वीकनेस आएगा और पेन होगा। The reason behind that is it means that your both side of muscles are not strong. It means that आपका कोई ग्रुप स्ट्रांग हो रहा है, कोई ग्रुप वीक है। इसको एगोनिस्ट बोल सकते हैं, इसको एंटागोनिस्ट बोल सकते हैं, ठीक है। एंटी ग्रेविटी मसल्स जो बोलते हैं आपको, you have to assess those muscles. Now what are the common injuries that occur in our body? Common injuries क्या होते हैं पुष्प? नहीं, वीडियोस, वीडियोस, हाँ प्ले that, बस थमो थमो थमो। Now take this, ये नी जॉइंट है, for example this is the knee joint. ये जो दिख रहा है आपको, इसका नाम है एंटीरियर क्रूशिएट लिगामेंट। क्रूशिएट माने क्रिस क्रॉस जो है वो, ठीक है। और ये जो है पोस्टीरियर क्रूशिएट लिगामेंट, और ये जो है मिनिस्कस है। अब चूंकि ये लिगामेंट यहां से अराइज हुआ है, इसका मतलब ये हड्डी को पीछे जाने से रोकता है, ठीक है, और पोस्टीरियर क्रूशिएट आगे जाने से रोकता है। क्यों दिखाया मैंने ये वीडियो? मैंने आज तक मोर देन 500 एसीएल सर्जरीज कर चुका हूं।
और जिन जिन बंदों में मैं सर्जरीज करता हूं तो उनके शरीर में जब मैं लिगामेंट तैयार करता हूं तो मुझे उनके ही शरीर का टेंडन लेना पड़ता है, ठीक है। उस टेंडन का नाम है सेमी टेंडनोसिस टेंडन या ग्रेसिलिस टेंडन। और मैंने देखा है कुछ कुछ खासकर प्लेयर्स में, मेरे पास गए महीने में कबड्डी प्लेयर्स के सर्जरीज हुए, मेरे पैर में रेसलिंग के बच्चों के स्टडीज हुए, सर्जरीज हुए। उन दोनों भी बच्चों में मुझे दोनों टेंडन निकालने के बाद, सेमिटी और ग्रेसिलिस टेंडन, ये टेंडन निकालने के बाद जब अपन लिगामेंट तैयार करते हैं, उस टेंडन को अपने को एक दूसरे के ऊपर फोल्ड करना पड़ता है लिगामेंट के हिसाब से। उनके दोनों टेंडन निकालने के बाद, फोल्ड करने के बाद भी उनके लिगामेंट का साइज मुझे सिर्फ 8.5 मिला। प्लेयर्स में above 9 is always better. ध्यान में नहीं आया आपको, मैं फिर से बताता हूं, सुनो। इस लिगामेंट की विड्थ होती है, जाड़ी होती है, जाड़ी, और उतने ही जाड़ी का मुझे दूसरा नया लिगामेंट तैयार करना पड़ता है। और कहां से तैयार करेंगे मैं? उनके बॉडी का टेंडन निकाल के। टेंडन माने क्या? ये जो धागा होता है वो, उस धागे को निकाल के मैं वो लिगामेंट तैयार करता हूं। मगर उस धागे को मुझे 4 बार एक दूसरे के ऊपर लपेटना पड़ता है ताकि मुझे 9 मिलीमीटर मिले। कबड्डी प्लेयर होने के बावजूद, रेसलर होने के बावजूद उन लोगों में मुझे वो टेंडन का साइज 8.5 तक ही मिला। इसका मतलब क्या है? It means that उन्होंने सिर्फ कुछ लोगों को आदत होती है, गए ग्राउंड में बस थोड़ा वार्म अप किया, शुरू कर दिया game. That is the most wrong thing what we are doing. Unless and until you are doing warm up for more than 45 minutes, you should not start any sports. And that to those muscles, वो भी वो मसल्स जो आपके स्पोर्ट्स में काम आते हैं उनका वार्म अप। यानी कबड्डी प्लेयर होने के बावजूद, रेसलर होने के बावजूद मुझे उनके नी जॉइंट में जो टेंडन मिला वो बहुत वीक मिला। एंड टेक my words, मैंने इसके लिए पेपर प्रेजेंटेशन भी किया है कि जिनमें एसीएल टूट रहा है उनमें ये मसल्स वीक है। उनका नाम क्या है? Hamstring muscles, semitendinosus, gracilis, biceps femoris. आपको इन हैमस्ट्रिंग्स के ऊपर बार-बार काम करना होगा, हमेशा काम करना होगा, बीच-बीच में आराम देना होगा, फिर से आपको एक्सरसाइज करनी होगी। यानी कॉमन इंजुरीज क्या है? कॉमन इंजुरीज है ACL ligament and PCL ligament. और मसल्स कौन से स्ट्रॉन्ग करने हैं अपने को? हैमस्ट्रिंग स्ट्रॉन्ग करना है, around the knee joint strong करना है। नेक्स्ट, हाँ, और दूसरी बात, now see here, when we are flexing the knee, some ligaments are getting taut and some ligaments are getting loose. जब अपन कोई भी मूवमेंट करते हैं, देखो ये मूवमेंट करने के लिए इसको नजदीक आना पड़ता है, मगर इसको ढीला होना पड़ता है, ठीक है। अब आप इमेजिन करो ये कमजोर है और ये ताकतवर है, ये फ्लेक्शन मूवमेंट बराबर नहीं होगा। उसी प्रकार से अगर आपका क्वाड्रिसेप्स टाइट नहीं है और हैमस्ट्रिंग्स टाइट है तो आपका नी मूवमेंट बराबर नहीं होगा। I welcome doctor Mahendra Gude. Mahendra, next, next video.
Doctor Mahendra was busy today, he had one accident patient, that's why he came late. Next. आप देखो, wait wait, now this are, this is medial collateral ligament and this is patellar tendon. Medial collateral ligament is a ligament which is present medially and which balances our joint. ठीक है, यानी अपना जॉइंट का मूवमेंट तो हो रहा है, जॉइंट का मूवमेंट तो हो रहा है। मैंने फिर से वही एग्जांपल देता हूं मैं, अपने को वेल में से पानी निकालना है, जिस व्हील के ऊपर घूम रहे हैं, जिस व्हील के ऊपर अपन रस्सी डाल रहे हैं, वो एक रॉड को सपोर्ट कर रहा है, उस रॉड को दो लकड़ियां सपोर्ट कर रही है और उनको सपोर्ट कर रही है जमीन। यानी हर मूवमेंट होने के लिए आपको बेस बहुत पक्का होना चाहिए और वो बेस है बोन्स एंड लिगामेंट्स। नेक्स्ट, हाँ ये वाला, हाँ हाँ, now this is ACL ligament that is ruptured. ये वो है जिसमें एसीएल लिगामेंट टूट गया है पेशेंट का, ठीक है। अभी अपन ने वीडियो के ऊपर देखा कि लिगामेंट कौन सी होती है, मैंने आपको थ्री डी इमेज दिखाया। ओरिजिनल लिगामेंट इस प्रकार दिखती है, कोलेजन टिश्यू होता है, this is ACL which is broken. Next, और ये जो होती है, ये जिसको अपन डॉक्टर बोलते हैं ना गादी गादी गादी, ये वो मिनिस्कस है जो दो हड्डियों का फ्रिक्शन कम करती है। बंदे का मसल कितना भी स्ट्रांग है, हड्डी कितना भी स्ट्रांग है, मगर वो बार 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 घिसेगा तो वो तो काम से निकल जाएगा। तो नी जॉइंट में दो हड्डी एक दूसरे के ऊपर नहीं घिसना, इसलिए अपने को मिनिस्कस दिया है प्रकृति ने, और वो मिनिस्कस इंजुरी होता है, ये वो मिनिस्कस इंजुरी है। Next, and this is the thing which we now develop, which we are having this. ये फास्ट फिक्स बोल के एक नया इंस्ट्रूमेंट आया है जो आपके मिनिस्कस को सूचरिंग में हेल्प करता है, यानी आपको नया कुछ बाहर से कट करने की जरूरत नहीं है। This is newly developed system जो उसी स्टिच में होता है जिस स्टिच से आप, आ, ऑपरेशन करते हो, यानी जैसे अपन बोलते हैं laser surgery, this is one of the laser surgery, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट, हाँ, now see this, this is the newly constructed ACL ligament. मैंने जो अभी कहा आपको, आपके बॉडी का लिगामेंट लेके हम नया लिगामेंट तैयार करते हैं, that is the newly constructed ACL ligament. यानी the most common injuries are anterior cruciate ligament injury and antero inferior tibiofibular ligament injury. ये जो एंकल है यहाँ की इंजुरीज कॉमन होती है और एसीएल इंजुरीज कॉमन होती है। अब ये तो पता चला कि एसीएल इंजुरीज कॉमन होती है, पर उसको प्रिवेंट कैसा करना है अपने को? We have to develop our quadriceps, we have to develop our patellar adductors, we have to develop our adductors, we have to develop our hamstrings और एंकल पंप मसल्स अपने को डेवलप करने हैं। तो when you go home today, आप असेसमेंट करिए, अगर आपको किसी मोमेंट में पेन होता है, you can consult us, we will tell you how to overcome that pain. Okay, we will tell you how to overcome that pain. Next, और एक बात है, ये देखो, ये जो है ना, अभी अपन ने ये तो देख लिया कि मसल कैसी है, लिगामेंट कैसी है। अब ये जो ओरिजिनल नी जॉइंट है अपना, this is our original knee joint, ठीक है, पॉज। और ये जो दिख रहा है आपको, ये कार्टिलेज है। कार्टिलेज माने क्या? जो आपके जॉइंट को एक दूसरे के ऊपर मूवमेंट करने में हेल्प करता है, ठीक है। जब तक आपका कार्टिलेज ठीक है तब तक आपका जॉइंट ठीक है। जिस दिन आपका कार्टिलेज डैमेज हुआ उस दिन आपका जॉइंट खराब होना चालू हो गया। यूजुअली ये ओल्ड लोगों में होता है जिनका एज 55 के ऊपर है, जिसको अपन ऑस्टियोआर्थराइटिस बोलते हैं। मगर कुछ लोगों में कोविड के बाद या कुछ लोगों में इंजुरी की वजह से कार्टिलेज डैमेज हो सकता है। This is the surgery where we had done replacement of cartilage. Patient के बॉडी से ही कार्टिलेज निकाल के अपन ने उसमें कार्टिलेज डाला है। नहीं, पूरा मत बताओ क्या, नेक्स्ट नेक्स्ट, ठीक है, हाँ बस, हाँ। Now this is a white glistening structure which is called anterior cruciate ligament which we have strengthened. अब हर बार ये, अब हर बार ये होता है कि एसीएल सर्जरी हुआ है मेरा, then still I am having pain, ACL surgery हुआ है मेरा, still I am having pain. Take my words, आप एसीएल सर्जरी करो या पीसीएल सर्जरी करो, जब तक आप उस जॉइंट के मूवमेंट करने वाले मसल्स का फिजियोथेरेपी करते नहीं तब तक आपको रिजल्ट आएगा नहीं। जैसे सर ने अभी डीन सर ने सवेरे कहा कि ऋषभ पंत का 9 महीने से फिजियोथेरेपी चल रहा है, उसका यही सर्जरी हुआ है। He is doing physiotherapy since 9 months and that to that muscles which are supporting ACL, यानी वो मसल्स जो एसीएल को सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। This is, this is ideal knee joint, ये ओरिजिनल नी जॉइंट आप में से हर एक का ऐसा ही दिखेगा, ठीक है। <laughs> This is original knee joint, जो मैंने पहले दिखाया वो पिंक कलर व्हाइट कलर वैसा नहीं होता है। This is original knee joint. ये कार्टिलेज इस प्रकार देता है, येलो इस कार्टिलेज देता है, एक white glistening structure ACL ligament, ठीक है। हाँ नेक्स्ट, नहीं next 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 next, back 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 back, हाँ बस थाम थाम। Again I will, I will, again I will revise, okay, फिर से अपन रिवीजन करते हैं। For the flexion of knee joint, ankle should be dorsiflex, hip should be flex. In her joint के मूवमेंट के लिए मसल्स काम कर रहे हैं, मसल्स को लिगामेंट हेल्प कर रहे हैं, लिगामेंट को कार्टिलेज हेल्प कर रहा है, और इन मसल को स्ट्रेंथन करने के लिए अपने को एक्सरसाइज करना है। Now what about the shoulder joint? Video play करो उसको।
इसके पहले भी शायद मैंने दिखाया होगा आपको ये वीडियो, ठीक है। Now take here, when we are lifting our upper limb, जब अपन अपना हाथ ऊपर उठा रहे हैं, एट द सेम टाइम अपना कॉलर बोन भी ऊपर मूव हो रहा है, एट द सेम टाइम अपना शोल्डर ब्लेड भी ऊपर मूव हो रहा है, जिसको अपन स्कैपुला बोलते हैं। प्ले करो उसको, गौर से देखो, फिर से दो, गौर से देखो, स्टार्टिंग से प्ले करना पुष्प। हाँ, see here, when the arm is going up, the shoulder blade is also moving and the clavicle is also moving. It means that अगर आपको रैकेट उठाना है तो आपको स्कैपुलर ब्लेड के मसल्स भी स्ट्रॉन्ग करने होंगे। Okay, the ratio of movement is two is to one, यानी स्कैपुला अगर दो सेंटीमीटर च-, ऊपर गया तो ह्यूमरस एक सेंटीमीटर ऊपर जाता है, ठीक है। ये रेशियो मेंटेन करने के लिए दोनों मसल्स को स्ट्रॉन्ग करना जरूरी है। And the reason behind what I am showing showing you this is the injuries are more prone because of this alignment is broken. यानी जब ये सिंक्रोनसी ब्रेक होता है तब आपको इंजुरीज होते हैं। और इंजुरीज क्या होते हैं? आपके जॉइंट, जॉइंट के अंदर का लैब्रम टूटता है यूजुअली, आपका टेंडन टूटता है, आपका मसल पुल होता है, आपका मसल टीयर हो सकता है, और दूसरा जो रोटेटर कफ बोलते हैं वो भी मसल, अ, टेंडन टूट सकता है, ठीक है। स्टॉप, बस स्टॉप। अब ये जो सफेद दिख रहा है आपको, ये कैप्सूल है। जॉइंट माने joint is a room, a room which is having two bones, और उसके अंदर मूव होने के लिए एक लिक्विड होता है जिसको अपन साइनोवियल फ्लूइड बोलते हैं, और ये फ्लूइड इधर उधर नहीं जाना इसलिए अपने को कैप्सूल से पैक किया गया है, ठीक है। Now what I am telling you, listen this very carefully. Muscle strengthen हुआ, बोन डाइट से स्ट्रांग हुआ, मगर जिसका कैप्सूल स्टिफ है उसको जीरो मार्क्स है। जब तक आपका कैप्सूल इलास्टिक नहीं है, जब तक आपका कैप्सूल मोबाइल नहीं है, you can move that joint to a full extent. And the best thing is that our Indian yoga teaches only this thing, stretching, stretching and stretching. और सबसे ज्यादा स्ट्रेचिंग अगर होता है कैप्सूल का तो योगा में ही होता है। So when you are playing certain, uh, when you are playing some specific game, try to learn the yoga poses which help in stretching of that capsule. For example, shoulder joint के लिए ये जो मूवमेंट होता है, ये मूवमेंट या ये मूवमेंट, ये कैप्सूल को स्ट्रेच करता है। ये मूवमेंट्स आपको सीखने होंगे। अभी यहाँ मैं छोटे सीजन में, सेशन में इतना बता नहीं सकता कि कौन-कौन सा ये होता है, बट इंपॉर्टेंट थिंग बता रहा हूँ, कैप्सूल को स्ट्रेच करना उतना ही जरूरी है जितना जरूरी मसल को स्ट्रेंथन करना है। नेक्स्ट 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 नेक्स्ट, हाँ stop. Now this is the muscle which is called deltoid muscle. मैंने लेक्चर का स्टार्ट कैसे किया था? Cosmetic muscles and functional muscles. जैसे अपन बोलते हैं कि सलमान खान की बॉडी है, बस डेल्टॉइड दिख रहा है, बाइसेप्स दिख रहा है, but take my words, shoulder ऊपर मूव करने के लिए डेल्टॉइड का कंट्रीब्यूशन बहुत कम होता है, होता है पर बहुत कम होता है। So what are the functional muscles that helps in movement of humerus joint? Next, चल रोटेट हे करू दे त्याला, प्ले करू दे, पूर्ण प्ले करो।
Next video, धीरे धीरे प्ले करना भी। This is a shoulder blade, this is this is infraspinatus, this is teres minor, और ऊपर से जो दिख रहा है आपको सुप्रास्पाइनेटस है। प्ले द वीडियो स्लोली। आप गौर से देखो, जब आपका ह्यूमरस मूव हो रहा है, ठीक है, वो ह्यूमरस के ऊपर एक एक्रोमियम नाम का बोन है, ठीक है। आपके ह्यूमरस को ऊपर तो उठना ही है, मगर एट द सेम टाइम उसको एक्रोमियम को हिट नहीं करना है। यू आर गेटिंग मी? आपके ह्यूमरस को उठना है और एक्रोमियम को हिट नहीं करना है, यानी उस ह्यूमरस को नीचे दबाने वाला कोई तो भी चाहिए ताकि ह्यूमरस एक्रोमियम को हिट ना करे। Move. That is the reason why you should try to strengthen your all rotator cuff muscles. इस, इस मसल्स का नाम क्या है? रोटेटर कफ मसल्स नाम है इनका। इनका एक्सरसाइज आप में से बहुत सारे लोगों को मालूम नहीं होगा। इसका एक स्पेशल प्रोग्राम होता है, shoulder exercise program. Those who are involve in upper limb sports, उनको ये शोल्डर एक्सरसाइज प्रोग्राम सीखना ही होगा। उसके सिवा आपका इंजुरीज कम नहीं होगा, क्योंकि आपका ह्यूमरस जब तक कॉन्सेंट्रिक कॉम्प्रेस नीचे नहीं होता है तब तक इंजुरीज प्रिवेंट नहीं होते हैं। और इस ह्यूमरस को नीचे दबाने वाले मसल्स होते हैं सुप्रास्पाइनेटस, और जब आप इस सुप्रास्पाइनेटस को स्ट्रेंथन नहीं करोगे तो आपको स्कैपुलर ब्लेड के अंदर पेन होगा। जिन जिन लोगों को इस स्कैपुलर ब्लेड के अंदर पेन हो रहा है वो ध्यान में रखे, इनको ये रोटेटर कफ मसल्स का वीकनेस है। Next, next video, next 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 same मैंने जो बताया अभी इस पे। This muscles is causing lifting of the humerus upwards. ये मसल उस ह्यूमरस को ऊपर खींच रही है, मगर शोल्डर जॉइंट जो है उसमें ग्लिनॉइड है, ह्यूमरस है, और इन दोनों को यहां से सटकने के लिए, प्रिवेंट करने के लिए वहां भी गादी दी है, जैसे नी जॉइंट में है जिसको अपन ग्लिनॉइड लैब्रम बोलते हैं। और ये पूरे जॉइंट को स्ट्रेंथन करने के लिए कैप्सूल भी है, ये कैप्सूल साइनोवियल फ्लूइड मेंटेन करता है। यानी in order to prevent the common injuries you have to collectively strengthen each and everything, everything, uh, involved in joint. यानी आज, आज अगर आपको कोई चीज लेके जानी है तो ये लेके जाओ कि not just strengthening the muscles, the stretching of capsule, okay, the stretching of a capsule, the strengthening of the muscles which are involved in the movement of the joint is more important. Next, नेक्स्ट नेक्स्ट, हाँ वाला था, हाँ वाला, हाँ वाला। अब ये थ्री डी हो गया, आखिर में दिखता कैसा है जॉइंट के अंदर अपने को। नाउ सी दिस स्लोली, हाँ, this was a wrestler, national level wrestler which to whom I had operated 3 months before. While wrestling, opponent ने उसको नीचे गिरा दिया, उसका शोल्डर जॉइंट डिसलोकेट हो गया। जब जब आपका शोल्डर जॉइंट डिसलोकेट होता है, try to reduce that with the help of expert. Better way to reduce that under anaesthesia, यानी उसको अंडर एनेस्थीसिया रिड्यूस करने का हमेशा फायदा ही होता है। मगर हर बार कहीं ना कहीं कोई ना कोई अपना अपना टेक्निक दिखाता है। सेम इस बंदे को उसके कोच ने टेक्निक दिखाया, ठीक है, एक बार सटक गया, उसको बिठाया गया, फिर स-, फिर डिसलोकेट हुआ, फिर बिठाया गया। व्हाट हैपन, यहाँ एक अपने यहाँ एक गादी होती है जिसको अपन लैब्रम बोलते हैं। आप यहाँ अगर देखोगे वो पूरा लैब्रम पूरी तरह खराब हो चुका है। अभी ये मेरे पास जब आया था तब इसका 7 टाइम्स डिसलोकेट हो चुका था और वो खुद रिलोकेट कर रहा था। अब अंदर दिखता कैसा, आखिर लैब्रम इंजुरी है क्या? प्ले द वीडियो। ये जो है लैब्रम टूट गया है, यहाँ यहाँ लैब्रम है ही नहीं। लैब्रम माने एक दीवार होती है जो अपने जॉइंट को बाहर जाने से रोकती है, और वो टूटने की वजह से वो दीवार नीचे ढह गई, ठीक है। तो व्हाट वी डू, हाँ, प्ले कर, what we do, we try to elevate that wall back, यानी चेयर अगर गिर गई तो हम उस चेयर को वापस लाने की कोशिश करते हैं। ये आर्थ्रोस्कोपिकली किया जाता है, लेजर से किया जाता है। Next video. Now with the help of this instrument what we what we are doing, जो दीवार गिर गई थी और गलत जगह चिपक गई थी उस दीवार को अपन उस हड्डी से अलग कर रहे हैं ताकि उसको अपन ऊपर उठाया जाए। लैब्रम, इसको बोलते हैं अपन लैब्रम रिकंस्ट्रक्शन, ठीक है। With the help of this we are doing labrum reconstruction, ठीक है। ये जो दीवार है ये नीचे जा चुकी है, ठीक, हाँ, प्ले, ठीक है। उसको अपन ऊपर उठाने की कोशिश कर रहे हैं, बट उस दीवार को अगर ऊपर उठाए तो उसको वहां किसी ना किसी से स्टेबल करना पड़ेगा। So we use anchors. Next video. Anchors यानी वो थ्रेड्स होते हैं जो अपन वहां यूज करते हैं उस दीवार को वहां चिपकाने के लिए। Next, now see here we are using this anchor. एक धागा होता है और उस धागे के मदद से अपन उस दीवार को वहां रखते हैं, जिसको अपन बोलते हैं ग्लिनॉइड रिकंस्ट्रक्शन। ओके।
हाँ, now with the help of this laser we had elevated that, uh, labrum here. हमने वहां दीवार बना दी, मगर ये सिर्फ आर्थ्रोस्कोपिक सर्जरी करने से रिजल्ट आएगा नहीं। इसको अपने को कम से कम चार हफ्ता गले में बांध के रखना होगा, उस लैब्रम को वहां हील होने के लिए टाइम देना पड़ेगा। And again same thing, physiotherapy for six weeks. उसके बाद ही उस, अ, शोल्डर जॉइंट को अपन स्टेबल कर सकते हैं। ये रिकरेंट डिसलोकेशन का केस था, he was a national level wrestler, ठीक है। हाँ, ये देखो, ये जो है ये अपन ने कंस्ट्रक्ट कर दिया है, वहां फिर से लाके बना दिया है, उसको वहां कंस्ट्रक्ट कर दिया है। यानी what is the commonest injury? देखो यंग एज में फ्रैक्चर तभी होता है जब आप कुछ ना कुछ गलत करते हो। जैसे मैंने कहा कि आपने पंजा लड़ा दिया, कल ही मेरे पास एक, अ, एक्सरे आया कि पंजा लड़ाया, पंजा तो जीत गया मगर हड्डी टूट गया। यानी muscle is strong, bone is weak. Muscle should be strong, capsule should be stretchable and bone should be strong. Okay, दो चीजें स्ट्रांग होनी जरूरी है और तुम्हारा कैप्सूल स्ट्रेचेबल चाहिए। अगर कैप्सूल भी कॉन्ट्रैक्टेड रहा, जैसे अपन बोलते हैं फ्रोजन शोल्डर है पेशेंट को, फ्रोजन शोल्डर है, फ्रोजन शोल्डर माने क्या, उस बंदे का कैप्सूल स्ट्रेचेबल नहीं है, उसका कैप्सूल कॉन्ट्रैक्टेड है, मसल्स ठीक है मगर कैप्सूल कॉन्ट्रैक्टेड है। जैसे डायबिटीज में अमूमन होता है लोगों को, डायबिटीज में frozen shoulder is very common, ठीक है। नेक्स्ट, स्टॉप स्टॉप। आखिर अपन देखते हैं कि थ्री डी इमेज के ऊपर कि ये चीज इस प्रकार है, ये चीज इस प्रकार है। This is the live image of triceps muscle. ये लाइव ट्राइसेप्स है जो अपने में, अपने हर एक में अपने हर एक में वो दिखने वाला है। This is the live image of triceps muscle. मैंने आपके लिए इसलिए लाया डेमोन्स्ट्रेशन पर्पस के लिए। अ, पुष्पक प्ले द वीडियो। ये रेडियल नर्व है, ये रेडियल नर्व जो अपने ट्राइसेप्स को कंट्रोल करती है। देखो नर्व कैसी दिखती है, देख लो आप, ठीक है। फिर से प्ले करो उसको। ये मसल है, ऊपर जो दिख रहा है वो रेडियल नर्व है, जिसको अपन नर्व बोलते हैं। वो उस मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट, एक करंट की लाइन होती है जो मसल का कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन कंट्रोल करती है, ठीक है। So what we are learn today, we are learn that the for every movement of joint the muscle should work in synchrony. यानी सामने वाला पीछे वाला अगर प्रॉपर काम करेगा तो वह अनइक्वल स्ट्रेसेस नहीं होंगे और डैमेज नहीं होगा। आपका कैप्सूल स्ट्रेचेबल चाहिए, आपका बोन स्ट्रांग चाहिए, and at the same time when we are learning any game we have to learn from basics, ठीक है। उस गेम में कौन-कौन से मसल्स काम करते हैं, कोर मसल्स कौन से हैं, फंक्शनल मसल्स कौन से हैं और कॉस्मेटिक मसल्स कौन से हैं। Now coming to the injuries part, जैसे मैंने कहा कि शोल्डर में लैब्रम इंजुरी होता है, नी में एंटीरियर क्रूशिएट लिगामेंट इंजुरी होता है और एंकल में एंटीरियर टेलोफिबुलर लिगामेंट इंजुरी होता है। एक वीडियो आया अजून बैक।
हाँ, ऊपर वाला प्ले करो, वो वाला नहीं, ठीक, इट्स ओके, ठीक है मैडम, ओके। एनी क्वेश्चंस? हाँ, okay, nice. See this is the meniscus, meniscus जो अपन गादी बोल रहे थे, ये वो गादी है। ये रेसलर्स में डैमेज बहुत ज्यादा होती है। ये पूरा टूट के अंदर आ चुका था, उसको अपन ने स्टिच मार के, आ, what we had done, we had stitch that joint. मैं आपको क्यों दिखा रहा हूँ, एक लाइव चीज कैसे दिखती है उसका एक्सपीरियंस आना बहुत जरूरी है, ठीक है। ये मेनिस्कस है in the knee joint, white होता है, उसको ब्लड सप्लाई नहीं होता है। अपने गादी को सेंट्रल पार्ट में ब्लड सप्लाई नहीं होता है, पेरीफेरी में ब्लड सप्लाई होता है। यानी गादी अगर अपनी सेंटर पार्ट में टूटी है तो शायद उसको रिपेयर करना थोड़ा तकलीफदायक होता है अगर अपन लेट आते हैं तो, ठीक है। So this is the play, this is the patient on whom we had done the meniscus repair, ठीक है। So commonest injuries are meniscus injury, ligament injury, okay, and lastly those injuries like which are happening in shoulder like, uh, glenoid labrum, labrum tear or capsular tear, ठीक है। Madam, can we take all the le-, lectures consecutively and ऐसा है क्या? Okay, okay. So question, can we take question hours now? Yes. हाँ. Listen, you can ask question to all of three of us. I will, uh, Mahendra, yeah, Anup, yeah. I will introduce Dr. Mahendra Gude. He is one of the directors of Axon Hospital. He is specialized. He is specialized in spine surgeries. Anup is dynamic orthopedic surgeon. He is backbone of our, uh, uh, PDMC department. So you can ask question to all of, all of us three. Okay.
So my question was that sir, जैसा कि हम लोग देखें कि कोई किसी भी टाइप के लिगामेंट इंजरीज का सर्जरी से, अ, रिकवर हो जाता है, है ना, तो क्या बिना सर्जरी के भी लिगामेंट इंजरीज को कोई अच्छा डाइट लेकर के या किसी और प्रोसेस से रिकवर किया जा सकता है क्या, फिजियोथेरेपी से या किसी डाइट से?
Ligament injuries के ग्रेड्स होते हैं, ठीक है। आपने जो सवाल पूछा वो ग्रेड्स के अनुसार सवाल नहीं पूछा, इसलिए पहले मुझे, पहले मुझे आपको ये बात बताने दीजिए। There are grades of ligament injury, grade 1, grade 2 and grade 3. Grade 1 is like only 10% of fibers are torn. Grade 2 is like 30 to 40 fiber percent fibers are torn, and grade 3 is more than 50% fibers are torn. Grade 1 में आप उस बंदे को रेस्ट देके मसल स्ट्रांग करके वो सर्जरी बचा सकते हैं, मगर ग्रेड 2 का ग्रेड 3 होने में टाइम नहीं लगता है, ठीक है, पहली बात। दूसरी बात, ये क्वेश्चन एक जनरल क्वेश्चन है।
लिगामेंट स्पेसिफिक क्वेश्चन आएगा तो उसके हिसाब से अगर अपने को आंसर देना है, जैसे अपन नी जॉइंट का लेते हैं फॉर एग्जांपल, जब आपका एंटीरियर क्रूशिएट लिगामेंट टूटता है तो ध्यान में रखना एंटीरियर क्रूशिएट लिगामेंट का फंक्शन का है, क्या है, उस जॉइंट को पीछे जाने से रोकना है, ठीक है। मगर जब आपका जॉइंट पीछे जाने से रोकने के लिए सबसे पहले काम करती है एंटीरियर क्रूशिएट लिगामेंट। दूसरी चीज क्या है वो उसको रोकने वाली, वो है मिनिस्कस। यानी अगर आप आपके एसीएल का सर्जरी नहीं करते हो तो डैमेज होने वाली कौन सी चीज है, तो लाइन नंबर टू में मिनिस्कस है। एंड टेक माई वर्ड्स, मैंने बहुत सारे पेशेंट्स देखे हैं जिनमें पार्शियल टीयर होता है एसीएल का और बाद में वो मिनिस्कस इंजुरी लेके आते हैं। प्रॉब्लम यह है आप एसीएल लिगामेंट रिकंस्ट्रक्ट कर सकते हो, आप मिनिस्कस नहीं ला सकते। एटलास इंडिया में अभी नहीं ला सकते, अपने यहाँ कैडेवरिक ग्राफ्ट वगैरह कुछ अवेलेबल है नहीं। इसलिए if you are having a ligament injury, do a proper assessment of that injury, do a proper diagnosis of that injury and accordingly, uh, take the consultation of the, uh, concerned, uh, surgeon. Uh, thing number one. Thing number two, अगर आपकी एंटेरो इंफीरियर टेलोफिबुलर लिगामेंट होती है जो कॉमन इंजु-, कॉमन इंजुरी होती है, ठीक है, ये वाली, ये अगर टूटती है, समझो antero inferior talofibular ligament is the commonest injury occurring in sports, ध्यान में रखना। एसीएल से ज्यादा इसको इंजुरीज बहुत बार होता है अपने को, उसका भी ग्रेडिंग है, उसका भी ग्रेडिंग है, उस ग्रेडिंग के अनुसार ही आपको, आ, ट्रीटमेंट मिलेगा। हाँ, अपने को it is always better to avoid the surgery. We also try to, uh, educate the patient regarding the injuries, but those ligament injuries which need surgery must be operated. क्यों? आप स्पोर्ट्स बंद नहीं करने वाले हो, आप खेलने वाले हो, आपका बॉडी नॉर्मल लेवल पे लाना चाहिए, उस लेवल पे लाना चाहिए जिस लेवल पे आप आपका हाईएस्ट दे सकते हो, ठीक है। No, the reason behind that is it is a dynamic ligament. Take my words, static ligament, dynamic ligament. Okay, dynamic माने वो हर मूवमेंट में आने वाली है, और जब वो पार्शियली टीयर होती है या ग्रेड टू पे टीयर होती है, उसको ग्रेड थ्री टीयर होने में ज्यादा दिन नहीं लगता है अगर आप खेल रहे हो, ठीक है। मगर अभी, अभी देखो, now here the role of my lecture comes. मगर आपने अगर आपका क्वाड्रिसेप्स बहुत ज्यादा स्ट्रेंथन किया, क्वाड्रिसेप्स का काम क्या है, नी को बैलेंस करना, तो आप ग्रेड टू टीयर का शायद ऑपरेशन टाल सकते हो अगर आपने क्वाड्रिसेप्स स्ट्रेंथनिंग किया तो, in ACL, not in PCL, in ACL.
Sir आजकल घुटने की बीमारी वो कॉमन है, तो मुझे पूछना है कि यंग एज से घुटने का जो कार्टिलेज है वो खराब ना हो, इसलिए क्या हम कुछ
You can advise, you can advise for cartilage, cartilage.
अपन कर सकते हैं, लेकिन स्पोर्ट्स में कौन सा, hello hello, am I audible ma'am? अपन स्पोर्ट्स लेते वक्त ये
तो अटकलाय सुद्धा मला फोन येऊन राहिला. सरांना म्हणून विचारलं संजू बाबाला, मला एक तास आहे म्हणे, मी जाऊन येतो.
We can't decide कि this moment is proper, this moment is not proper. तो लिगामेंट इंजुरी के लिए अपन मसल को स्ट्रेंथन कर सकते हैं, सो that कि वो थोड़े थोड़ी मदद कर दे अपनी, पर अ, एक सर्टन फोर्स के बाद कोई भी चीज टूटेगी ही, तो उसमें अपन मसल को स्ट्रेंथन कर सकते हैं, कौन सी मूवमेंट अवॉइड करनी है वो सिखा सकते हैं बच्चे को, लेकिन ये नहीं कर सकते कि उसकी स्पोर्ट इंजरी अपन कम कर सकते। अपन उसको खाली बता सकते हैं कि ये मूवमेंट करने पे अपने को ये इंजरी होती है, लेकिन ये नहीं कर सकते कि अपन वो इंजरी अवॉइड कर सकते हैं।
Diet, diet plays, diet plays an important role in this.
जो कार्टिलेज है, कार्टिलेज का जो।
Definitely diet plays an important role in this. The reason behind that is there is continuously wear and tear going in our body. At last से प्रोटीन होता है जो wear and tear करता है. There are certain, uh, collagen, there are certain, uh, drugs which can delay the wear and tear, but that in old age, not in young age. ठीक है, फर्स्ट थिंग. सेकंड थिंग, अगर अपने को इसको अवॉइड करना है तो our body works in the principle of Wolff's law. पता है क्या वुल्फ्स लॉ क्या है? आप जिस चीज के ऊपर ज्यादा वजन दोगे वो चीज उतनी मजबूत होगी। ठीक है, अगर कोई बंदा चलता ही नहीं, उठता ही नहीं है ना, तो उसका बॉडी उतना स्ट्रेंथन नहीं होता है। पर कोई बंदा अगर उसके ऊपर जितना वजन दे रहा है उतना उसका बॉडी स्ट्रेंथन होगा। ठीक है, और body functions on that. But at the same time diet plays definitely important role. Sir का लेक्चर है, सर बताने वाले आपको डाइट बेसिक बेसिक बताने वाले कौन कौन सा डाइट अपने को जरूरी है। Now in this era, in twenty first century, we can't guarantee what, uh, uh, what thing we are getting in what purest quantity, okay? But with the help of exercise, with the help of meditation, with the help of proper coaching, we can avoid injuries. Listen, rather than treating the injuries, better to learn how to avoid the injury. Take my words. Better to learn how to strengthen the muscles. Better, better to learn how to keep our mind, mind and body in synchrony. Okay? देखो कभी-कभी क्या होता है, अपन समझो, अम, पूजा भी कर रहे, भगवान की पूजा कर रहे, तो अपने हाथ से कोई चीज गिरती है, अपन वहां हंड्रेड परसेंट नहीं होते। Our actions are not supported by our mind. Take my words, your action should be always supported by your minds. अगर आपके एक्शंस आपके माइंड के साथ नहीं जा रहे हैं ना, आप उसको नहीं कर, यानी आप कुछ चाय कर रहे हो और किसी ने आपको आवाज दी, वो नीचे गिर रही है, your actions are not supported by your minds. Okay, each and every action should be supported by your mind, and that can be happen only when you are doing meditation.
इंडियन क्रिकेट टीम के साथ साइको, जैसे सर ने कहा, डीन सर ने सवेरे, इंडियन क्रिकेट टीम के साथ तीन से चार साइकोलॉजिकल कोच होते हैं, ठीक है। A proper psychological counsellor, a person who is a proper physiotherapist and per, a person who knows your behavior. Okay, ध्यान में रखना, आप अपनी बात अपने फ्रेंड से शेयर करोगे ना, वो आपको फ्रेंडशिप में बोलेगा काई होत नहीं, कुछ नहीं होता यार, जाने दे। मगर अगर आपका कोई अगर निगेटिव पॉइंट अगर आपको ढूंढना है ना, तो आपको आपके दुश्मन के पास ही जाना पड़ेगा। ध्यान में रखना, आपका निगेटिव पॉइंट आपका कॉम्पिटिटर ही बता सकता है, आपका फ्रेंड नहीं बता सकता। आपके फ्रेंड के लिए आपकी हर चीज सही है, ध्यान में रखना, आपकी कोई चीज गलत होती नहीं उसके लिए। सो, आज अभी आप यहाँ डेढ़ घंटे से बैठे हो तो एक बात ध्यान में रखो, rather than listening from us how to do a surgery, take a point from us how to avoid the surgery, how to avoid the injuries. Okay, so diet plays an important role. That is the reason why vegetarian people are suffering more in injury level than a non-vegetarian. I am also pure vegetarian. Vegetarian diet में विटामिन बी ट्वेल्व नहीं होता है, वेजिटेरियन डाइट में विटामिन डी नहीं होता है, वेजिटेरियन डाइट में बहुत सारी चीजें होती है जो कम होती है। So better to take dietary supplements with the help of doctors. ठीक है, हाँ
Grade like grade one, grade two and grade three.
हाँ,
Grade one, grade two and grade three. तो how much time it take to recover like all in in all grades? Like ligament injury grade one है, ग्रेड टू है, ग्रेड थ्री है, तो तीनों फेजेस में कितना टाइम होता है रिकवर को, कितना time?
very nice question, very nice and beautiful question. देखो, जो टूटा है ना वो जुड़ने वाला नहीं है। एक बात ध्यान में रखना, लिगामेंट्स में ब्लड सप्लाई बहुत कम होता है, मिनिस्कस में ब्लड सप्लाई, इसलिए मैंने आज जो लाइव वीडियोस लाए थे ना, the reason behind that was same, I want to show you what is original thing. है क्या समझ में? जो डेमो पीस देखने के बजाय अंदर जाके घुस के देखो कि आखिर है क्या। ब्लड सप्लाई जो होता है वो लिगामेंट में और मिनिस्कस में कुछ पार्ट्स में होता नहीं है, यानी मिनिस्कस में सेंटर पार्ट में ब्लड सप्लाई नहीं होता है, यानी वहां अगर मिनिस्कस टूटती है आपको सर्जरी करके उसको निकालना ही है। नहीं, grade one, grade one liga, ligament injury, grade one is like ten to twenty percent of fibers are torn, fibers जुड़ेंगे नहीं, ध्यान में रखना, फैक्ट क्लियर करो, फाइबर्स जुड़ेंगे नहीं, आप फिजियोथेरेपी से उसके आजू बाजू के मसल स्ट्रेंथन कर सकते हैं। हाँ, फाइबर्स जुड़ेंगे नहीं, मगर, मगर एक हीलिंग प्रोसेस होता है जिसको अपन फाइब्रस हीलिंग बोलते हैं। फाइब्रस हीलिंग माने क्या मालूम है क्या? देखो, अपन एक आज से एक दस पंद्रह साल पहले हम जब बच्चे थे ना, तो कोई शर्ट में चीज फट गई ना तो मम्मी बोलती थी वो टेलर के पास जा, दूसरे शर्ट का टुकड़ा ले, वहां लगा और उसके ऊपर रफू करके आ जा। आजकल रफू वफू कोई फंडा है नहीं, यानी उस जगह पे फाइब्रस हीलिंग होता है, not a true tissue, original tissue नहीं होता है, मगर एक फाइब्रस टिश्यू होता है जिसका स्ट्रेंथ कम होता है, जिसका we can strengthen the muscles but not that too in dynamic persons. देखो, हाँ, he can take rest for the time, he can strengthen muscles to a such level that they can overcome the weakness of that ligament. ध्यान में रखो, सिर्फ एसीएल जो एसीएल उसको स्ट्रेंथ करने के लिए क्वाड्रिसेप्स भी बहुत स्ट्रेंथन चाहिए। अगर एसीएल कम, देखो एक टीम में चार लोग होते हैं, रस्सी खींच रहे हैं, एक बंदे के हाथ को मार लग गया, उस बंदे ने जितनी ताकत लगाई ना उतनी ताकत बाकी के तीनों ने बढ़ा दी खुद की ताकत, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है। Laser and arthroscopy both are same. Laser is like patients के लिए है, लेजर म्हणजे काय, एका छिद्रामध्ये होऊन जाईल। आर्थ्रोस्कोपी भी वही है, same term for both. Open नहीं करता अभी, no one does open surgery now. Arthroscopic surgeons है जो उसको आर्थ्रोस्कोपिक ही करते हैं। देखो बच्चों एक बात ध्यान में रखना, यशस्वी जायसवाल नाम सुना है तुमने? मैंने उस बंदे को दो तीन बार मिले हैं। यशस्वी जायसवाल, जाके देखो, जाके एक बात ध्यान में रखना, मैंने उस बंदे को दो तीन बार मिले हैं, यशस्वी जायसवाल अभी क्रिकेट टीम में अपने, मैं उस बंदे को दो तीन बार मिले हैं। उसका घर देखोगे तो आपको लगेगा आप बहुत अच्छे कंडीशन में हो। ध्यान में रखना, don't cry for the conditions, never cry for the conditions. वो कमजोर होते हैं जो कंडीशंस के लिए रोते हैं। ध्यान में रखना, तुम्हारा हाथ हिलाने के लिए किसी के हेल्प की जरूरत नहीं है, तुम्हारा माइंडसेट जरूरी है। मेडिटेशन करने के लिए किसी की जरूरत नहीं है। हमारा लेक्चर चालू होते समय मोबाइल गेम खेलना है तो किसी के बताने की जरूरत नहीं है, माइंडसेट जरूरी है। कोई बंदा अगर यहाँ आके बता रहा है कि रिलायंस हॉस्पिटल में स्पोर्ट्स स्किल लैब है तो सुनना जरूरी है। कोई भी चीज डेडिकेशन के सिवा मिलती नहीं है, कभी नहीं मिलती है। Don't complain, never complain, never ever complain. उस बंदे का पतरे का घर है, आठ बाय दस का रूम है, पिताजी गैस सिलेंडर देके आता है दिन भर। ध्यान में रखना, आज वो, आज वो बंदा अपने इंडियन क्रिकेट टीम का बैकबोन हो चुका है। उसने संडास का साफ किया है, उसने होटल में वेटर का काम किया है। So never complain about your conditions, never ever. Life is to fight and you must fight. आई क्या बात समझ में? हाँ
Thank you so much, sir. Thank you so much, sir. It was questions है?
हाँ, ये मेरा बंदा है, इसका सर्जरी मैंने किया है और ब-, फिर से गिर गया उस हाथ के ऊपर। मैडम इतना मेहनत करके सर्जरी किया, फिर से उसी हाथ के ऊपर गिर गया। <laughs>
मैक्सिमम जो रिसर्च स्टूडेंट्स हैं उनका क्या है, शॉर्ट हो रहा है, तो उसमें मतलब कैसे हमको पता चलेगा कि शॉर्ट आ रहा है?
काय म्हणते? हाँ बर ठीक है, very good, very nice question. आप मुझे एक बात बताओ, मैं आप में से जो आंसर देगा उसको मैं आज कॉफी पिलाएंगे, ठीक है? हाँ, मुझे एक बात बताओ, ये शॉट मारना है मुझे, ठीक है, ये बराबर है, सबसे ज्यादा स्ट्रांग क्या चाहिए? कॉमन क्वेश्चन है, कॉमन क्वेश्चन। ये मुझे शॉट मारना है, सबसे ज्यादा स्ट्रांग क्या चाहिए? एक एक आंसर। हाँ, वेरी नाइस। और आप में से कितने बार लोगों ने देखा है कि जब उसका लेफ्ट हैंड हवा में जाता है तो कैच जाती है? दोनों हाथ से मार रहा है मगर लेफ्ट हैंड अगर लूज है तो कैच जाती है उसकी। कितने बार देखा है आप लोगों ने? कितने बार देखा है लोगों ने आपने? असा बॅट्स बॅट्समन मारतो आणि डावा हात ढिल्ला असतो आणि कॅच जाते, किती लोकांनी पाहिलं आतापर्यंत? देखा है आपने? वही अप्लाई होता है आपके इसमें। अगर आपको आपका स्पोर्ट्स मालूम नहीं है ना, मैं जो, जो आप, आप मेरा आज का लेक्चर आप घर जाके लिख लो, आपके स्पोर्ट्स को पढ़ो खुद को। बंदूक जब गोली चलती है तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या होती है उसमें? वो रिबाउंड मारती है। टेक my words, वो रिबाउंड मारती है। और जब वो रिबाउंड मारती है तो रिबाउंड को रेजिस्ट करने के लिए आपको एक स्पेसिफिक मसल यूज करनी पड़ती है। आई बात समझ में? और वो मसल है डेल्टॉइड, वो मसल है डेल्टॉइड और चेस्ट का रीजन। और होता क्या है, जो लोग उस स्पोर्ट्स में खेलते हैं उनको ये मसल्स अगर डेवलप नहीं है तो they are going to damage the bone. देखो मसल्स ना एक अपने बेडशीट की तरह होती है, हाँ, तुम उल्टा सीधा कैसा भी करो वो जल्दी फटेगी नहीं, ठीक है। मगर अगर आपके घर में रेक्सिन की गादी और अगर आपका नाखून भी लग जाए ना तो गादी फट जाती है, ठीक है। कैप्सूल उस प्रकार होती है, अगर आप उसको प्रॉपर से रखोगे नहीं तो कैप्सूल आपको तकलीफ देंगी। जब आप शूटिंग मार रहे हो और रिबाउंड लेने के लायक अगर आपका कोर मसल्स नहीं है, रिबाउंड लेने के लायक आपका डेल्टॉइड नहीं है, रिबाउंड लेने के लायक आपका शोल्डर ब्लेड नहीं है, आपको उस चीज को मार बार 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 मार लग के उस शोल्डर जॉइंट का अफेक्शन आना ही है। क्यों? क्योंकि आपका ह्यूमरस हिलने वाला हर बार, ये शोल्डर जॉइंट है, शोल्डर ब्लेड है और आपका ह्यूमरस है, वो बार बार हिलने वाला है और आपके शोल्डर जॉइंट में लैब्रल इंजरी भी हो सकता है। So the important point is try to understand. मैं, मुझे अगर विमान चलाना है ना, मुझे विमान का हर बटन मालूम चाहिए। मुझे अगर प्लेन चाहिए उसका हर बटन मालूम चाहिए मुझे। मैं नीचे फोन करके नहीं बता सकता, अरे यार ऐसा हो रहा, आप कौन सा बटन दबाओ। Same is apply to each and every sports. तुम कोई बंदूक चला रहे हो ना, उसका पूरा चीज का जानकारी लो, वो कैसे फंक्शन करता है, उसका कॉइल कैसा काम करता है, और रिकॉइल कितना मारता है, कौन से साइज का बंदूक कितना रिकॉइल मारता है। Take my words, unless and until you are having a basic knowledge of your Arms, ammunition, what you are using, you can't win the battle, you can't win the battle. आपने, मुझे बहुत आदत है, मैं बहुत देखता हूँ, वो एक सीरीज है एक स्नाइपर नाम का, आप में से किसने देखा है स्नाइपर? स्नाइपर सीरीज कोई देखता है क्या? स्नाइपर, स्नाइपर नाम के ऊपर बहुत सारी मूवीज है, पता है आपको? किसने देखा है क्या? उसका पता है उसका क्या सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट चीज क्या है? वो स्नाइपर के बाजू में एक बंदा सोए वाला रहता है, वो उसको बताता है अपने से उस टारगेट का डिस्टेंस इतना है, और सबसे जरूरी चीज बताता है हवा की स्पीड ये है। समझ ले बात को, मिट्टी उठा के अपन डालते हैं, हवा की स्पीड ये है, यानी आपने गोली ऐसी भी छोड़ी तो उस हवा की स्पीड उस गोली का डायरेक्शन बता बदल सकती है। So try to understand your sports first, body first, and then you are going to win. ये दो चीजें आपको आ गई, you are the winner, no one can stop you from winning, no one can stop you from winning. हाँ, बी पॉजिटिव ओ पॉजिटिव, आपका ब्लड ग्रुप क्या है? मैंने चेहरा देख के बताया, एक एग्जांपल दे रहा हूं। हर एक का बंदे का पकड़ने का कैपेसिटी अलग है, हर एक बंदे का पकड़ने का कैपेसिटी अलग है, उस हिसाब से वो पकड़ेगा, उस हिसाब से वो पकड़ेगा। जितना ज्यादा एक्सरसाइज करेगा उतना ज्यादा वो जल्दी पकड़ेगा। Rishabh Pant is in the highest physiotherapy institute, नौ महीना लग रहा है उसको। अपन देखो अपने को कौन फिजियोथेरेपिस्ट कर रहे हैं, अपना डाइट क्या है और अपन क्या कर रहे हैं। बट मैक्सिमम ट्वेल्व वीक्स में हो जाना चाहिए पार्शियल टीयर है तो। डेली फिजियोथेरेपी किया तो, एडिक्शन नहीं किया तो, हाँ, और एक very nice good very good thing, और एक चीज ध्यान में रखना, this body is a machine, इसमें आप जो डालोगे उसके हिसाब से उसका रिजल्ट आएगा, उसके हिसाब से ही आएगा। नेचर्स लॉ है, अगर आप बनाना का बीज बोओगे तो उसमें से आम नहीं निकलने वाला है। आई क्या बात समझ में? आप जो खाओगे, जो विचार अपने मन में डालोगे, उसी का परिपाक बाद में आने वाला है, उसी का रिजल्ट बाद में आने वाला है। So try to stay away from social media when you are chosen your target. When you are chosen your target, stay away from social media and try to give that time. सो जाओ यार, बॉडी रिकवर हो जाएगा उसमें, वो दो घंटे में सो जाओ ना, वेयर एंड टीयर कम हो जाएगा।
Thank you so much, sir. It was a wonderful session. I request you to please have a seat. It was a wonderful session, and we will have a short, uh, lunch break. We'll have a 1 hour lunch break.
मुझे एक अनाउंसमेंट करना है।
Yeah.
एक्सॉन हॉस्पिटल में सर्जरी चल रहा है और जो को सर्जन है वो शायद किसी डिफिकल्टी में अटक गया। डॉक्टर महेंद्र उनको हेल्प करने के लिए गए हैं। अगर समझो होता है तो आएंगे, वरना we will continue with Anup sir lecture. Okay, हाँ।
So we will meet here at, uh, 2 o'clock sharp. And, uh, also, uh, it was a great session and a great discussions among students and, uh, uh, Doctor Dhananjay Deshmukh sir. We have come to know that prevention is better than cure, and I hope everyone has got benefited from your lecture. Thank you so much, everyone. We will meet in 1 hour. Thank you so much.